Hello everyone, welcome to Oliveboard SSC and Railway YouTube channel. मैं सोनू कुमार और हमारे साथ विजय सर और सुब्रत सर हम आपके लिए लेके आए हैं शिफ्ट टू का एनालिसिस, है ना, दूसरे शिफ्ट का एनालिसिस लेके आए हैं। और पहले शिफ्ट में आप लोगों ने देखा कि किस तरीके से सवाल पूछा गया है ना, क्या पेपर रहा है, वो सारी चीजें हम डिस्कस कर चुके हैं। लेकिन अब जो है वो हम शिफ्ट टू के बारे में आपको बताएंगे, बिल्कुल एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन। सभी लोग एक बार जल्दी से जुट जाएंगे। <clears throat>
तो फटाक से एक बार आ जाइए भाई सारे बच्चे, जिन बच्चों को बेसब्री से इंतजार था कि सर फर्स्ट शिफ्ट में तो हमने बताया था सारे क्वेश्चन, अब सारे क्वेश्चनों को सेकंड शिफ्ट में डिस्कस करेंगे बारी बारी से। लेकिन उससे पहले जितने भी बच्चे हैं बेटा फटाक से आ जाइए। लिली शर्मा, सानी अफरीदी, लल्लन टॉप। चले स्टार्ट करते हैं आपका जीके वाले पोर्शन से।
बिल्कुल सभी लोग एक बार जल्दी से,
जीके वाले पोर्शन की मैं बात करूं तो सबसे पहले जीके के जितने भी क्वेश्चन हैं सर एक एक बार आपको डिस्कस करेंगे प्रॉपर तरीके से कौन कौन से क्वेश्चन आए हैं।
हाँ
तो सर का एक बार सर welcome करते हैं और जितने भी आपके फर्स्ट शिफ्ट में जितने भी क्वेश्चन हैं सर एक एक करके बच्चों को बता दीजिए प्रॉपर तरीके से
बिल्कुल सर, एक बार बच्चों को बताइए
बिल्कुल सर, बिल्कुल सर, बिल्कुल सर।
कौन से क्वेश्चन है और उनका आंसर क्या है। चलिए
वेरी गुड आफ्टरनून प्यारे बच्चों। देखिए जीके का जो क्वेश्चन आया है, कुछ जीके के क्वेश्चंस को uh, मैं आपको आपके बीच में डिस्कस करता हूं। बहुत ही मॉडरेट क्वेश्चंस था। अगर आप हमारे पिछली वीडियोस को देखे होंगे तो उससे सारे वीडियो से क्वेश्चंस आए हुए हैं, सबसे कहीं ना कहीं से क्वेश्चन आए हुए हैं। मैंने आपको उस दिन भी बोला था कि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जैसे प्यारे बच्चों एक क्वेश्चन है इसमें, uh, आप देखेंगे कि playing it my way, playing it in my way किस इसके किसके लिए लिखा गया, ये ये किसका है, तो किसके ऊपर ये किताब है?
किसके ऊपर किताब है ये हमारे।
तो प्यारे बच्चों ये सचिन तेंदुलकर के ऊपर है। Playing it,
पहले कर दिया पहले
playing it my way, ये प्यारे बच्चों ये जो बुक है ये सचिन तेंदुलकर के ऊपर है। किसके ऊपर है? सचिन तेंदुलकर के ऊपर है प्यारे बच्चों, तेंदुलकर के ऊपर है। उसके बाद प्यारे बच्चों एक क्वेश्चन है इसमें, capital of Norway, capital of Norway question है प्यारे बच्चों, बहुत ही इजी क्वेश्चन है। नॉर्वे का कैपिटल पूछ रहा है, ओस्लो है प्यारे बच्चों। क्या है? ओस्लो है। नॉर्वे का कैपिटल ओस्लो है। फिर क्वेश्चन है प्यारे बच्चों कि लार्जेस्ट कॉन्टिनेंट कौन सा है? प्यारे बच्चों बहुत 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 इजी क्वेश्चन है, आप देख सकते हैं कि कितना इजी क्वेश्चन पूछ रहा है। सबसे बड़ा कॉन्टिनेंट क्या है? एशिया है प्यारे बच्चों। क्या है? सबसे बड़ा कॉन्टिनेंट एशिया है, एशिया है प्यारे बच्चों।
सी, सी, सीधे खड़े स्पेस
हाँ। और प्यारे बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है कि मीनाक्षी टेम्पल, मीनाक्षी टेम्पल कहाँ है? देखिए कितना प्यारे बच्चों क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, बहुत ही। अभी मैंने इसको बताया भी था कि मीनाक्षी टेम्पल जो है तमिलनाडु में स्थित है। कहाँ स्थित है? तमिलनाडु में है प्यारे बच्चों।
तमिलनाडु में है प्यारे बच्चों। कहां है? तमिलनाडु में है। फिर क्वेश्चन है प्यारे बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन कि बैटल ऑफ पानीपत, पानीपत का बैटल कब हुआ था? तो प्यारे बच्चों 1526 में हुआ था। किसके बीच में हुआ था? बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में प्यारे बच्चों हुआ था 1526 में, बैटल ऑफ पानीपत। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्यारे बच्चों, बाबर के द्वारा आखिरी युद्ध कौन सा लड़ा गया था? तो बाबर के द्वारा प्यारे बच्चों जो आखिरी युद्ध था वो घाघरा का युद्ध था, जो 1529 में लड़ा गया था। कब लड़ा गया था? 1529 में लड़ा गया था प्यारे बच्चों। कौन सा क्वेश्चन था ये? First, second, third, fourth, fifth. Last battle of Babur 1529 में लड़ा गया था प्यारे बच्चों, घाघरा का युद्ध था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं प्यारे बच्चों, आ, इसमें दिया है who played shehnai in Red Fort for the first time. Red Fort में शहनाई किसने सबसे पहली बार बजाया था प्यारे बच्चों? तो आंसर क्या है इसका? उस्ताद बिस्मिल्लाह खां। क्या था प्यारे बच्चों? उस्ताद बिस्मिल्लाह खां इसका आंसर है। सर इसको मिटा दे।
नहीं नहीं, साइड में लिखो ना।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं प्यारे बच्चों, दिया हुआ है क्वेश्चन आर्टिकल 32 रिलेटेड टू। आर्टिकल 32 प्यारे बच्चों जो रिलेटेड है ये कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज से रिलेटेड है। किस चीज से रिलेटेड है? कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज से। हमारे संविधान के आर्टिकल 32 में कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज की बात की गई है। किसकी बात की गई है? हाँ बेटा, हाँ सही बोल रहे हो बेटा, बेटा उस्ताद बिस्मिल्लाह। नेक्स्ट क्वेश्चन है constitutional remedies article 32, constitutional remedies. Next question पे आते हैं प्यारे बच्चों, क्वेश्चन पूछा है कि फोर्टी सेकंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट को और क्या नाम से जानते हैं? देखिए प्यारे बच्चों बहुत ही मॉडरेट, बहुत ही इजी क्वेश्चन है, मिनी कॉन्स्टिट्यूशन।
चलिए भाई देखो ऐसा है सर, बड़ी मेहनत से सर एक बार लेंगे।
Yes sir,
देखो इतनी मेहनत से सर ने क्वेश्चन कराए हैं तो कहीं ना कहीं फर्ज आपका भी बनता है, एक बार फटाक से शेयर कर दो अपने यार दोस्तों को जो तैयारी कर रहे हैं। किसकी तैयारी कर रहे हैं? SSC सीजीएल टायर वन की, चाहे वो मैथ के सवाल रहे हो, आपके काफी क्वेश्चन मैथ के भी आए हैं, मैं भी डिस्कस करूंगा।
साथ ही साथ एकदम डिक्टो आपके जो 25 क्वेश्चन है ना, सर ने पूरा लिस्ट बना रखा है। देखो ये रहा, ये ऐसे नहीं है कि नॉर्मली मिल जाते हैं, बच्चों से पूछ पूछ के जितने आपके कमेंट आए हैं या जितने बहुत सारे तरीके से वेरियस सोर्स से लिए जाते हैं, बेटा दिमाग खप जाता है चीजों को आप तक पहुंचाने, लेकिन आपका जब सहयोग नहीं मिलता ना तो फिर ऐसा लगता है यार हम अपने बच्चों के लिए हम तो अपनी तरफ से पूरा कर रहे हैं, लेकिन बच्चों का सपोर्ट नहीं मिल पा रहा।
बिल्कुल।
एक बार
एक बार बेटा सभी लोग 146 वॉचिंग है अभी, सभी लोग इंक्रीज करेंगे इसको।
146 है, 200 प्लस कराओ कम से कम, बताएं सर को भी तो अच्छा लगे बताने में, मतलब ऐसा लगता है कि अपनी मेहनत वसूल हो गई जब आप लोग आ जाते हो।
बिल्कुल
सर एक बार फटाक से सभी बच्चों को ना जितने भी क्वेश्चन है फटाक से बता दीजिए, फिर आपका
बिल्कुल, एक बार ब्रीफ में
देखिए देखिए
रीजनिंग का
सर क्वेश्चन कर दीजिए।
देखिए देखिए, मैं जल्दी जल्दी फटाक से आपको बता रहा हूं। पूछा है कि जो आपका फोर्टी सेकंड अमेंडमेंट है इसको किस नाम से जाना जाता है प्यारे बच्चों? तो ये मिनी कॉन्स्टिट्यूशन के नाम से जाना जाता है। इसमें कुछ शब्द को उपयोग किया गया था, कुछ शब्द को जोड़ा गया था प्यारे बच्चों। जैसे कि आप देख सकते हो, आप लोग देख सकते हो प्यारे बच्चों, sovereign, democratic, socialist, secular, republic, ये सारे शब्द को जोड़ा गया था। यूनिटी की जगह यूनिटी एंड इंटीग्रिटी, ये जो आर्टिकल जो आपका अमेंडमेंट फोर्टी सेकेंड था उसमें प्यारे बच्चों इसमें इतना सारा अमेंडमेंट किया गया था, इतने नए शब्दों को जोड़ा गया था, इसीलिए इसको मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी बोला गया प्यारे बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कोल के जलने से कौन सी गैस रिलीज होती है प्यारे बच्चों? बर्निंग ऑफ कोल की वजह से कौन सा गैस रिलीज होता है? तो कोल प्यारे बच्चों ऑक्सीजन के प्रेजेंस में जल के कार्बन डाइऑक्साइड और कार्बन मोनोऑक्साइड, दोनों ही ऑप्शन इसमें आप देख सकते हो सही होगा। कार्बन डाइऑक्साइड और कार्बन मोनोऑक्साइड दोनों ही गैस इसमें रिलीज होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्यारे बच्चों, who is the winner of Ranji trophy? देखिए ये भी क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, मैंने आपको बताया था ये मध्य प्रदेश इस बार रणजी ट्रॉफी को जीता है। कौन जीता है? मध्य प्रदेश प्यारे बच्चों इस बार रणजी ट्रॉफी को जीता है। फिर क्वेश्चन है प्यारे बच्चों, प्लानिंग कमीशन के ऊपर क्वेश्चन है कि प्लानिंग कमीशन सबसे पहली बार कब आया था प्यारे बच्चों? तो प्लानिंग कमीशन सबसे पहली बार जवाहरलाल नेहरू के द्वारा लाया गया था, जवाहरलाल नेहरू के द्वारा लाया गया था। और इसी प्लानिंग कमीशन में फाइव ईयर प्लान्स के बारे में पांच साल की नीति को इसमें क्या किया गया था, रखा गया था कि इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव से कि पांच साल तक हमारा देश किस किस तरीके से काम करेगा, तो फाइव ईयर प्लान्स को इसमें इंक्लूड किया गया था। और इसी प्लानिंग कमीशन को नरेंद्र मोदी की सरकार जब बनी थी, बीजेपी की सरकार 2014 में, तो इसको कन्वर्ट कर दिया गया था नीति आयोग में। और नीति आयोग के जो प्यारे बच्चों चेयरमैन होते हैं वो प्रधानमंत्री स्वयं होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं प्यारे बच्चों, President Murmu belongs to which tribe? प्यारे बच्चों प्रेसिडेंट मुर्मू किस ट्राइब से बिलोंग करती है? तो संथाली ट्राइब से बिलोंग करती हैं। ये हमारी फिफ्टींथ प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया है। और अगर हम बात करते हैं तो ये किस स्टेट की है, तो उड़ीसा स्टेट की है। प्यारे बच्चों ये फर्स्ट ट्राइबल वुमेन है और सेकंड वुमेन है ऑफ इंडिया की जो प्रेसिडेंट है। फर्स्ट प्रेसिडेंट जो थी वो आपकी प्रतिभा पाटिल थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन प्यारे बच्चों बात करते हैं। नेक्स्ट प्यारे बच्चों जी ट्वेंटी समिट्स कहां अभी हेल्ड हुआ है? तो ये इंडोनेशिया के बाली में हुआ है। कहां हुआ है प्यारे बच्चों? इंडोनेशिया के बाली में हुआ है। ये सेवनटीन्थ जी ट्वेंटी समिट्स था, ये सेवनटीन्थ जी ट्वेंटी समिट्स था और इसकी मेजबानी इंडोनेशिया कर रहा था। दो हज़ार तेईस में मेजबानी इंडिया करने वाला है प्यारे बच्चों।
फिर क्वेश्चन पूछता है आर्टिकल 108 रिलेटेड टू। प्यारे बच्चों जो आर्टिकल 108 है ये ज्वाइंट सिटिंग के बारे में बात करता है, जब आपके लोकसभा और राज्यसभा को दोनों को प्रेसिडेंट के द्वारा बुलाया जाता है और इसकी अध्यक्षता कौन करता है, तो स्पीकर जो होते हैं लोकसभा के वो इसकी अध्यक्षता करते हैं, बुलाया जाता है प्रेसिडेंट के द्वारा। तो आर्टिकल 108 क्या है, ज्वाइंट सिटिंग ऑफ पार्लियामेंट है प्यारे बच्चों। ये कुछ अब एक निपुण परियोजना है प्यारे बच्चों, तो ये निपुण परियोजना है जितने भी कंस्ट्रक्शन वर्कर्स हैं उनके अप स्किलिंग के लिए बात की गई है। किस चीज के लिए बात की गई है, उनके अप स्किलिंग के लिए बात की गई है। इसमें इनको मौका मिलेगा, इसमें जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा ये चलाया गया योजना है, इसमें फॉरेन कंट्रीज में भी जाके इनको क्या किया जाएगा, कुछ ना कुछ तरीके से अपॉर्चुनिटीज मिलेगा काम करने के लिए। तो अप स्किलिंग के लिए ये आपकी योजना है वर्कर्स के लिए, कंस्ट्रक्शन वर्कर्स के लिए प्यारे बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन अगर हम बात करते हैं, ये कुछ क्वेश्चंस थे प्यारे बच्चों, किसके, ये कुछ क्वेश्चंस थे जीएस जीके करंट अफेयर्स के प्यारे बच्चों, जिसको अभी हमारे पास जो आया हुआ है उसमें हम देख के बता रहे हैं।
और
अब आप लोग भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं, सोनू सर आप लोग से कुछ बात करेंगे।
और आप लोगों ने एक चीज गौर किया होगा यहाँ पर कि हमने जो बार बार कहा है आप लोगों से कि बेटा SSC bolt, SSC bolt magazine जो है करंट अफेयर्स की, वो काफी इंपॉर्टेंट आप सभी लोगों के लिए रहने वाला है। तो जितने भी लोग अभी शिफ्ट वन में एग्जाम दिए हैं, है ना, मतलब इतने सारे कमेंट बच्चों के आए हैं, बहुत सारे कमेंट बच्चों के आए कि sir SSC bolt current affairs वाला जो मैगजीन है सर, एकदम हूबहू सवाल हमें देखने को मिला है, हूबहू सवाल वही पूछा गया है।
बिल्कुल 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 सर बिल्कुल।
मैक्सिमम नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो है वो बोल्ट वाले आप करंट अफेयर्स अगर आपने पढ़ा होगा तो बेटा वहीं से पूछा गया है। बार बार हम क्लास में ये चीज रिपीट करते आए हैं कि बेटा बोल्ट को पूरा रिवाइज कर जाओ, सवाल वहां से आएंगे, मतलब आएंगे, और बेटा सवाल आ रहे हैं, ठीक है। तो आप सभी लोग जिनका एग्जाम आगे होने वाला है उन सभी से एक रिक्वेस्ट रहेगा कि बेटा आप सभी लोग अगर नहीं पढ़े हो डाउनलोड करो, एक बार रिवाइज कर जाओ SSC बोल्ट, ठीक है, रिवाइज कर जाओ, बिल्कुल रामबाण है वो, रामबाण, पढ़ जाओ, बहुत हेल्प करेगा, बहुत ज्यादा हेल्प करेगा। एक बार मैं आपको रीजनिंग बताऊंगा कि रीजनिंग का सेक्शन जो है वो किस तरीके का अभी तक हमारे पास रहा है, है ना, उसके अकॉर्डिंग आप आगे के लिए प्रिपेयर हो सकते हैं। एक बार सभी लोग ध्यान देंगे रीजनिंग पेपर के लिए कि रीजनिंग में आपके कौन कौन से टॉपिक जो है वो पूछे गए अभी तक, कौन कौन सा एरिया हमारे लिए इंपॉर्टेंट बना है। चलिए <clears throat> यहाँ पर अगर हम बात करें सबसे पहले एनालॉजी, ठीक है बेटा, यहां से आपके करीबन दो सवाल बने हैं, ठीक है। उसके बाद अगर बात करें यहां पर odd one out, odd one out यानी कि क्लासिफिकेशन वाले, है ना, यहां से भी आपके सवाल बने बेटा दो, दो क्वेश्चन, है ना, दो सवाल आपके यहां से भी बने हैं। उसके बाद अगर हम बात करें यहां पर सिलोलिज्म, है ना, सिलोलिज्म से बेटा यहां पर आपके करीबन दो से तीन सवाल यहां से ही बन रहे हैं। उसके बाद अगर बात करें यहां पर coded, coding decoding, coding decoding, coding decoding से आपके बेटा यहां पर एक सवाल बने हैं, ठीक है। उसके बाद अगर बात करें यहां पर missing number series, missing number series, ये सारे पोर्शंस मैंने अपने क्लासेस में करवाए हैं। अगर आपने रीजनिंग का क्लास अटेंड किया होगा तो ये सारे सवाल हमने करवाए हैं एक एक करके, रोज दिन मॉक टेस्ट में करवाए हैं, ठीक है। मिसिंग नंबर सीरीज से यहाँ पर करीबन दो से तीन सवाल आपके मिसिंग नंबर से भी बने हैं। उसके बाद अगर हम बात करें यहाँ पर तो आपका ब्लड रिलेशन, और मैंने बार बार बोला था, मैंने बार बार यहां पर क्लास में मेंशन किया बेटा कि कोडेड फॉर्मेट, कोडेड फॉर्मेट में ब्लड रिलेशन पढ़ लो बेटा, क्वेश्चन आएगा ही आएगा। तीन सवाल, तीन सवाल आने ही आने हैं। उसके बाद अगर हम बात करें तो डाइस से आपका सवाल पूछा गया, डाइस से एक सवाल पूछा गया जो कि हमारे अपोजिट फाइंड करने होते हैं कि अपोजिट साइड में इसके क्या आएगा, चाहे नंबर आए चाहे लेटर आए उसके बारे में। उसके बाद अगर हम बात करें यहाँ पर तो आपका एम्बेडेड फिगर, एम्बेडेड फिगर के ऊपर सवाल, यानी कि छिपा हुआ जो एक इमेज होता है कि आपके पास एक क्वेश्चन इमेज दिया गया, वो आपको देखना है कि आ, किसमें छिपा हुआ है, किस आंसर इमेज में, ठीक है। तो एम्बेडेड फिगर के सवाल एक आपके पास पूछे गए। मिरर और वाटर इमेज, मिरर और वाटर इमेज के ऊपर एक सवाल, एक सवाल आपका मिरर इमेज और वाटर इमेज के ऊपर पूछा गया, ठीक है। सिटिंग अरेंजमेंट, तीन से चार सवाल आपके सिटिंग के ऊपर पूछे गए हैं। Sitting arrangement, circular, circular sitting arrangement, तीन से चार सवाल आपके ये पूछे गए। तो ये बिल्कुल ही हाईलाइटेड मेजर टॉपिक्स आपके रीजनिंग में रहे हैं और यही आपका कंटिन्यू करेगा अभी, ठीक है, यही कंटिन्यू करेगा बेटा, बिल्कुल ध्यान देना इस चीज पे।
सर साथ ही साथ कुछ इंग्लिश का पोर्शन और है, एक बार फटाक से आइए इंग्लिश का पोर्शन और बताए दे रहा हूं आप लोगों को कि इंग्लिश वाले पोर्शन में क्या देखने को मिल रहा है, तो एक बार गौर से देखेंगे।
बिल्कुल सर, एक बार
सर एक तो आ रहा है आपका पैसेज, सबसे जो इंपॉर्टेंट है भैया पैसेज आपका आ रहा है, याद रखना। दूसरे नंबर की मैं बात करूं तो आपका क्लोज टेस्ट भी आपका देखने को मिल रहा है सर, क्लोज टेस्ट आपका एक आएगा तो ये भी आपको करके जाना है। साथ ही साथ मैं आगे बात करूं तो एक आपका फ्रेज है सर, एक आपका फ्रेज है, फ्रेज से भी एक आ रहा है, और फ्रेज में क्या है आपका, एक फ्रेज आया हुआ था इस बार का apple pie order, apple pie order
apple pie order, इसका मतलब क्या होता है, एकदम जिसको हम करेक्ट ऑर्डर में हम अरेंज करते हैं उसको बोलते हैं करेक्ट फॉर्म में।
sequence में प्रॉपर सीक्वेंस होना चाहिए, ठीक है। और साथ ही साथ में आपका फिलर से भी देखने को मिल रहा है सर, फिलर से भी देखने को मिल रहा है, फिल इन द ब्लैंक्स जो होते हैं ना फिलर वाले, वो वाले भी। एक है आपका antonym synonym, P Q R S भी आ रहा है सर आपका, पी क्यू आर एस चार स्टेटमेंट होते हैं, उसमें क्या होता है आपको सिंपल सा ये फाइंड करना है कि कौन सा सीक्वेंस पहले आएगा और कौन सा सीक्वेंस बाद में आएगा।
बिल्कुल सेंटेंस रीअरेंजमेंट बोल लो उसको आराम से,
अगर सेंटेंस रीअरेंजमेंट भी बोल सकते हैं। और आपका एंटोनिम और सिनोनिम, तीन से चार क्वेश्चन आपके एंटोनिम्स और सिनोनिम से हैं, सिनोनिम से हैं, ठीक है, सिनोनिम से हैं। आगे अगर मैं बात करूं तो ये कौन से, एक हॉस्पिटलिटी है, एक वर्ड है, मैं इधर लिख दे रहा हूं, एक आपका हॉस्पिटलिटी है और दूसरा P I T A L I T Y, एक आपका रिबेलियन है, रिबेलियन है, दूसरा आपका ऑस्ट्रे ऑस्ट्रोसिस है, और एक दो वर्ड और है, एक सिंह का है, सिंह का फ्लोट, एक आपका फोर्टिट्यूड है।
वर्ड दिया गया था उसका एंटोनिम पूछा गया था, हॉस्पिटलिटी।
ये तीन चार वर्ड हैं, आप इनको एक बार देख लेना। साथ ही साथ मैं अगर बात करूं तो ये आपका था इंग्लिश पोर्शन से।
अब आ जाइए मैथ वाले पोर्शन में। मैथ वाले पोर्शन में मैं अगर बात करूं, काफी बच्चे एक बार कमेंट बॉक्स में बोल रहे हैं कि सर SSC बोल्ट का लिंक दे दो, एक बच्चे का आया हुआ है। तो सबसे पहले तो बेटा कमेंट बॉक्स में एक आपकी लिंक आई हुई है, किसकी, टेलीग्राम की। टेलीग्राम पे मैंने SSC बोल्ट डलवा दिया है, एक बार जाके देखो फटाक से।
बिल्कुल जाके चेक करेंगे सभी लोग।
जाके देखिए
SSC बोल्ट की पीडीएफ आपके टेलीग्राम में डल गई है। अगर आपको और पुरानी चाहिए तो आप जाओ SSC की वेब, उस पे Olivebaord की वेबसाइट पे, वहां से जाके डाउनलोड कर लो।
सर। सूरज निम्बडे का एक क्वेश्चन है कि ओवरऑल एग्जाम का लेवल कैसा है, बता दीजिए सर।
इजी टू मॉडरेट है बेटा, इजी टू मॉडरेट।
बिल्कुल।
काफी अगर आप पढ़े हुए हो तो सारे सेगमेंट इजी लगेंगे, और अगर नहीं पढ़े हो तो थोड़ा मॉडरेट लगेगा। 60 मिनट में 100 क्वेश्चन करने हैं आपको, आंधी की रफ्तार से क्वेश्चन करने होंगे तभी सारे कर पाओगे, वरना नहीं।
और थोड़ा पोर्शन, थोड़ा पोर्शन मैथ और रीजनिंग में कुछ दो चार सवाल मिलेंगे जो कि मॉडरेट लेवल के हैं, वो हर एग्जाम में ऐसे पूछे जाते हैं। लेकिन अगर ओवरऑल तो बेटा इजी से मॉडरेट है, थोड़ा बहुत तो रहेगा ना, थोड़ा बहुत कैलकुलेटिव क्वेश्चन पूछा गया है।
और जो कैलकुलेटिव है ना, तो अगर बहुत ज्यादा कैलकुलेटिव है उसको छोड़ देना, वो वही आपको सिलेक्शन, वो छोड़ना भी कहीं ना कहीं आपको आगे बढ़ाना हो जाएगा, अटक गए तो 10-20 मिनट निकल जाएंगे।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। वो एक सवाल छोड़ोगे तो आप अगला चार सवाल सॉल्व कर पाओगे, ये समझ, समझना इस चीज को, है ना। पेपर किस तरीके से अटेम्प्ट करते हो, आपका सीक्वेंस क्या होता है, आपका सिलेक्शन क्या होता है, वो बहुत मायने रखता है आपके मार्क्स के लिए।
सही बात है, सही बात है
तो एक बार फटाक से आइए सर मैथ का और बता देता हूं बच्चों को, मैथ वाला पोर्शन देखेंगे हम। मैथ में क्या क्या है एक बार जानने की कोशिश करेंगे। सर ज्योमेट्री से आपका क्वेश्चन बन रहा है, किससे बन रहा है आपका? ज्योमेट्री से 3 से 4 क्वेश्चन आपके ज्योमेट्री में है भैया, 3 से 4 क्वेश्चन आपके ज्योमेट्री से बन रहे हैं। साथ ही साथ आपका प्रॉफिट एंड लॉस से भी आ रहा है सर। प्रॉफिट एंड लॉस से कितने क्वेश्चन है आपके? 3 से 4, बहुत बड़ी बात है, 3 से 4 क्वेश्चन प्रॉफिट लॉस से आना। अब इस प्रॉफिट लॉस में खाली प्रॉफिट लॉस नहीं होता, रेशियो भी शामिल हो जाता है, परसेंटेज भी शामिल हो जाता है। मैंने पहले ही कहा था ये सब कुछ मैथ बेटा अर्थमेटिक की बात करूं एक ही होता है, उसको उसमें शामिल कर लिया जाता है, उसको उसमें। क्वेश्चन ऐसे आ रहे हैं कि कम से कम आपको परसेंटेज का भी होना चाहिए, रेशियो का भी, तभी आप प्रॉफिट लॉस के क्वेश्चन कर पाओगे। एक क्वेश्चन आपका आया है डाटा इंटरप्रिटेशन से, और ये क्वेश्चन है भैया आपका बार ग्राफ का। कहां से आया हुआ है? डीआई में बार ग्राफ का। तो बार ग्राफ भी आपको करके जाना है। ट्रिग्नोमेट्री से जो बन रहा है आपका कितने क्वेश्चन बन रहे हैं बेटा? ट्रिग्नोमेट्री से बन रहे हैं सर आपके 1 से 2 क्वेश्चन। ट्रिग्नोमेट्री से थोड़ा सा कम आ रहा है, मतलब इतना ज्यादा डीपली पढ़ने की जरूरत नहीं है, आप पढ़ जाना आपको फायदा होगा, ठीक है। डियर स्टूडेंट वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करो। देखो अजय सर ने कर दिया, एक बार फटाक से शेयर कर दो।
बिल्कुल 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 बिल्कुल, सभी लोग शेयर करेंगे।
अब किससे बन रहा है सर, गौर से देखेंगे सर, एचसीएफ और एलसीएम से भी आपका क्वेश्चन बना है। किससे? एचसीएफ एलसीएम से। आगे मैं बात करूं तो एसआईसीआई से आपके 3 क्वेश्चन हैं। बहुत बड़ी बात हो जाती है बेटा एसआईसीआई से 3 क्वेश्चन आना अपने आप में। अगर मैं आगे बढ़ूं तो ये लीजिए, ओ माय गॉड,
एक बार, एक बार सभी लोग एक बार वेट कर लेंगे बेटा, थोड़ा सा आ, यहाँ पर लाइट की प्रॉब्लम हो गई है, एक बार सभी लोग वेट कर लेंगे। बार बार क्यों हो रहा है?
चलिए बस एक मिनट आप लोग वेट कर लीजिए, तुरंत ही आपको कंटिन्यू करेंगे हम यहाँ पर। सर आप, आप बच्चे को बताइए, कोई दिक्कत नहीं है।
चलिए भाई एक बार फटाक से आ जाओ। देखो आधी इंफॉर्मेशन मैंने दे दी, बीच में ना वो जनरेटर लाइट चली जाती है, जनरेटर चलाने में बेटा वो कट गया, कोई बात नहीं थोड़ी, लेकिन ये छोटी छोटी प्रॉब्लम हमें रोक थोड़ी ना पाएंगी हमारे सिलेक्शन होने से।
बिल्कुल नहीं सर, कैसे रोक लेगा सर?
चलिए एक बार शेयर कर दो, देखो अब तो हमें टाइम भी मिल गया, सारे मिलके एक बार शेयर कर दो और साथ ही साथ टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन कर लेना। पहले वाली पीडीएफ भी आपकी डलवा दी है और ये भी आपकी डल जाएगी। आप जीएस प्लीज, जीएस का सर ने बता दिया है बेटा, एक बार फिर से बता देंगे, आप टेंशन मत लो। जब तक प्रॉपर तरीके से सारी चीजें आपको नहीं मिलेंगी हम लोग करते रहेंगे, उसकी आप टेंशन मत लेना। राइट सीक्वेंस क्या होगा एग्जाम अटेम्प्ट करने का शुभम, आप पे डिपेंड करता है बेटा। आपकी जीएस जीके अच्छी है, जीके से स्टार्ट करो, मैथ अच्छा है मैथ से स्टार्ट करो, रीजनिंग अच्छी है, जिसमें सबसे ज्यादा क्वेश्चन आप कर पाओ उससे क्या होगा, एक कॉन्फिडेंस लेवल जनरेट हो जाएगा कि हाँ भैया मेरे इतने क्वेश्चन तो हो ही गए, अब कितना और करना है। तो जो आपका पोर्शन अच्छा है बेटा वेरी करता है। मुझे मैथ अच्छा लगता है, मैं मैथ का टीचर हूं, मैं तो मैथ ही स्टार्ट करूंगा। सर रीजनिंग के टीचर हैं, सर का रीजनिंग अच्छा है तो सर रीजनिंग से स्टार्ट करेंगे। जीके जीएस के टीचर हैं, डी के जीएस से, जो आपका मजबूत है आपको लगता है कि भैया इसमें पार कर देंगे उससे स्टार्ट कर दो। काउंटिंग ऑफ फिगर भी है सर, आपके लिए एक क्वेश्चन है, काउंटिंग ऑफ फिगर भी आ रहे हैं।
बिल्कुल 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 आया है बेटा, आया है सवाल आया है। एक बार सर यहाँ पर हम एक बार बच्चों को बताना चाहेंगे एक चीज, क्योंकि अभी एक शिफ्ट में एग्जाम हुआ है,
ये आया खुला होगा, आया होगा वो, चलो।
अभी एक शिफ्ट में आपका एग्जाम हुआ है और यहाँ पर कुछ बच्चे जो हैं वो एक बार सीक्वेंस जानने की कोशिश कर रहे हैं, है ना, कितना टाइमिंग आपको किस पेपर में देना है उसके बारे में एक बार हम यहाँ पर डिस्कस करना चाहेंगे। आपके पास चार सब्जेक्ट बेटा है, है ना। सबसे पहले अगर देखोगे आप तो आपके पास जीए है ना, उसके बाद इंग्लिश, ठीक है, रीजनिंग, और उसके बाद बेटा आपका मैथ का पेपर है ना, मैथ का पेपर दिया गया। तो अब यहाँ पर देखो चार सेक्शन आपके पास है, पच्चीस पच्चीस सवाल जो है, पच्चीस पच्चीस सवाल आपके हर सेक्शन में आपके पूछे जा रहे हैं। अब कितना स-, कितना समय दोगे आप, एक घंटे का समय आपके पास दिया गया है। तो मान लो आप यहाँ पर जीए और इंग्लिश जो है इसमें आपने है ना पांच से सात मिनट आपने जीए को दिया, जो क्वेश्चन आ रहे हैं करो, जो नहीं आ रहे उसके आगे बढ़ो, उसके बीच में रुक जाओगे, सोचोगे समय खराब होगा, क्वेश्चन खराब होगा। उसके बाद इंग्लिश में कितना बारह मिनट, बारह मिनट कितना इंग्लिश में दोगे, यानी कि दोनों मिला के जीए और इंग्लिश मिला के बेटा आपको सिर्फ और सिर्फ पैंतीस से चालीस मिनट देना है मैक्सिमम, मैक्सिमम की बात कर रहा हूं, नहीं तो बेटा आपको कम से कम यहां पर बारह मिनट, सॉरी पैंतीस से चालीस नहीं, बीस मिनट, बीस मिनट है ना, बीस मिनट, अठारह से बीस मिनट आपको यहाँ पर जीए और इंग्लिश में देना है। बाकी के जो समय बच जाएंगे आपके पास बेटा वो आपको रीजनिंग और मैथ में लगाने हैं, है ना। पंद्रह मिनट मान लो, पंद्रह से अठारह मिनट आपने रीजनिंग को दिया और करीबन बीस मिनट आप मैथ को दे दो, आप अच्छा अटेम्प्ट कर पाओगे, आराम से कर पाओगे, कोई दिक्कत ही नहीं है। क्योंकि यहाँ पर जो कर, करना है करोगे, जो नहीं करना बेटा नहीं करोगे, है ना। तो पांच मिनट सात मिनट काफी हो जाता है उसके लिए। मेन आपको जो टाइम देना है वो रीजनिंग पे देना है और मैथ पे देना है, यही आपका स्कोर जो है एक डिसाइड करेगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे सर एक बार। <clears throat>
प्यारे बच्चों, मैं कमेंट्स पढ़ पा रहा हूं, बच्चे पूछ रहे हैं कि सर करंट अफेयर्स को कैसे स्टार्ट करना है, कौन से टॉपिक को। देखिए प्यारे बच्चों, फर्स्ट शिफ्ट के पेपर से मैं आपको कुछ एनालिसिस बताने की कोशिश कर रहा हूं कि सबसे ज्यादा जो क्वेश्चन पूछ रहा है वो थीम पे पूछ रहा है, स्पोर्ट्स से रिलेटेड पूछ रहा है, इवेंट से पूछ रहा है कि कौन सा, जैसे जी ट्वेंटी समिट्स कहाँ हुआ या योगा का थीम क्या था। तो थीम अगर एक बार में योगा में पूछ दिया तो इस बार हो सकता है दूसरी चीज से पूछे। फिर फिर थोड़ा सा आपके इन्वायरमेंट से क्वेश्चन को टच कर रहा है, जैसे कि पूछ दिया है कि चीताज को कहां से लाया गया है, किस देश से लाया गया है।
बिल्कुल बिल्कुल सर।
तो प्यारे बच्चों स्पोर्ट्स आपका हो गया, आर्ट एंड कल्चर हो गया, इसके बाद अपने जितने भी इवेंट्स हो गए आपके, कौन से कहां इवेंट्स हो रहे हैं, फिर कौन सा आपका प्रयास, जैसे जितने भी एक्सरसाइज हो रहे हैं वो उनको भी आप लोग पढ़ लीजिए। साथ ही साथ जितने भी करंट से रिलेटेड इन्वायरमेंट पे क्वेश्चन है उस पर विशेष ध्यान दीजिए। क्वेश्चंस को देखने से समझ में आ रहा है इन्वायरमेंट से ज्यादा क्वेश्चन पूछ रहा है, तीन चार क्वेश्चन इन्वायरमेंट से पूछ दिया है प्यारे बच्चों। और करंट अफेयर्स आपके दिमाग में एक चीज चल रहा है कि कब से कब पढ़ना है, तो आप ये देख सकते हो कि छह महीने का नहीं इस बार पूछ रहा है, पूरे एक साल का करंट अफेयर्स पूछ रहा है प्यारे बच्चों। एक साल का करंट अफेयर्स आपको पढ़ के जाना है और उसमें भी स्पेसिफिक स्पेसिफाई कर दीजिए कि सबसे ज्यादा आपको कौन सा चीज को पढ़ना है। तो आपको सबसे ज्यादा प्यारे बच्चों स्पोर्ट्स को टच कीजिए, इसके बाद एक्सरसाइजेस को टच कीजिए, जितनी भी नई नियुक्तियां हैं उसको टच कीजिए, जितने भी अभी नए नए पद आपके बने हैं उनको टच कीजिए, आर्ट एंड कल्चर को टच कीजिए। उस, अगर उसके बाद हम स्टैटिक्स पे बात करते हैं, जी, जीके की बात करते हैं, जीएस की बात करते हैं, तो प्यारे बच्चों हिस्ट्री में जो सबसे ज्यादा पूछा जा रहा है, आप देख लोगे कि
सर वही आवाज़ आ रही है?
ये आपके फ्रीडम स्ट्रगल से पूछे जा रहे हैं, महात्मा गांधी के फ्रीडम स्ट्रगल से पूछे जा रहे हैं प्यारे बच्चों।
आवाज़ आ रही है
उसके अलावा प्यारे बच्चों धर्म सुधार आंदोलन से भी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं कि कौन सा धर्म सुधार आंदोलन किसने शुरू किया था। इसके बाद प्यारे बच्चों जो पूछ रहा है, इसके बाद प्यारे बच्चों जो पूछ रहा है सबसे ज्यादा आपसे कुछ, उसके बाद मुगल काल का पूछ रहा है, मुगल काल का प्यारे बच्चों पूछ रहा है। उसके बाद आपका मैं प्रियोरिटी मैं प्रियोरिटी बता रहा हूं, पहले मॉडर्न हिस्ट्री पे जाइए, उसके बाद मिडाइवल पे आइए, उसके बाद एंशिएंट से, एंशिएंट से भी दो क्वेश्चन पूछ दिया है, हड़प्पा संस्कृति से पूछ दिया है, ठीक है प्यारे बच्चों।
फंडम बिल्कुल। हड़प्पा से हड़प्पा से।
तो ये हिस्ट्री का पैटर्न हुआ, modern, medieval, then after ancient, आपको इस पे ज्यादा जोर देना है।
और मैक्सिमम सर मॉडर्न से आया है।
और मैक्सिमम क्वेश्चन मॉडर्न से आया, वही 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 मैं बता रहा हूं।
मॉडर्न से आया है। मॉडर्न और मुगल।
मॉडर्न और मुगल जो है आपका, ये दो चैप्टर तो आप लोग हर एग्जाम के लिए एकदम रट लो भैया, रट लो, मुगल को रट लो और मॉडर्न इंडियन मॉडर्न जो आपका फ्रीडम स्ट्रगल है उसको रट लो, डेट वगैरह देख लो, कौन इसको स्टार्ट किया है उसको देख लो। ये एग्जाम में पूछने का अभी पैटर्न है। अगर हम बात करते हैं प्यारे बच्चों पॉलिटी के ऊपर, तो पॉलिटी के ऊपर सबसे ज्यादा प्यारे बच्चों पूछ रहा है जितने भी एग्जीक्यूटिव बॉडीज हैं, जैसे प्रेसिडेंट हो गए, इसके बाद अगर हम बात करते हैं जितने भी फंडामेंटल राइट्स हो गए या जितने भी आपके आर्टिकल्स हो गए, अमेंडमेंट्स हो गए, इस पे क्वेश्चन पूछ रहा है, पार्लियामेंट के ऊपर क्वेश्चन पूछ रहा है प्यारे बच्चों।
अमेंडमेंट है। पार्लियामेंट के ऊपर।
तो आप लोग देख सकते हैं जो शुरू से हमेशा से इंपॉर्टेंट टॉपिक रहा है उसी टॉपिक को हर एग्जाम टच कर रहा है, हर एग्जाम उसी को टच कर रहा है, ठीक है।
भारत के प्रथम गवर्नर जनरल पूछा गया है।
भारत के प्रथम गवर्नर जनरल देखिए कितना इजी पूछ दिया, वॉरेन हेस्टिंग्स प्यारे बच्चों, वॉरेन हेस्टिंग्स अठारह सौ संतावन की क्रांति पूछ रहा है प्यारे बच्चों, देखिए कितना इजी।
अठारह की क्रांति। प्रथम विश्व
हाँ, प्रथम विश्व युद्ध फर्स्ट वर्ल्ड वॉर कब हुआ था प्यारे बच्चों?
और एंड किस किस कंट्री का बेसबॉल जो है वो नेशनल गेम है, राष्ट्रीय
1914 से 1919 के बीच में।
एक एक क्वेश्चन है सर जीके जीएस से,
खेल।
हाँ जी,
विजयनगर की स्थापना किस डायनेस्टी की थी?
कौन सा क्वेश्चन?
विजयनगर की स्थापना, विजयनगर की स्थापना किस डायनेस्टी में हुई थी या किसने की?
मैं मैं एक मिनट लिखता हूँ सर, इसको पकड़ना।
विजयनगर की स्थापना, एक क्वेश्चन आया हुआ है इसमें। दूसरा है हरिहर बुका,
हरिहर बुक्का किया है सर,
हाँ हाँ
हाँ हरिहर, हरिहर बुका, ये एक क्वेश्चन इससे है।
हरिहर बुक्का।
एक क्वेश्चन आया हुआ है आपका इंडियन न्यूक्लियर पावर प्लांट से आया है सर, हरिहर बुका। चलिए सारे के सारे क्वेश्चन बेटा एक एक आपको बता देंगे, थोड़ा सा टाइम बेशक लगेगा।
बिल्कुल बिल्कुल एग्जैक्ट एग्जैक्ट
एक है सर हरिहर बुका,
ये सर इन्हीं का इन्हीं का स्थापना है सर, इन्हीं का
ये इन्हीं का इन्हीं का है।
अच्छा दूसरा है इंडियन न्यूक्लियर पावर प्लांट से एक क्वेश्चन आया है।
स्थापना है, इन्हीं का स्थापना।
इंग्लिश में एंटोनिम ज्यादा आ रहे हैं, पांच से सात क्वेश्चन एंटोनिम से बन रहे हैं, तो एंटोनिम सिनोनिम याद करके जाना बेटा, बहुत फायदा देगा। एंटोनिम सिनोनिम आपको याद करना है अच्छी तरीके से, पांच से सात क्वेश्चन आपके एंटोनिम से बन रहे हैं, ठीक है।
प्रथम विश्व युद्ध लिख देना, वो भी सवाल है।
और बताओ, काउंटिंग ऑफ फिगर आ रहे हैं बेटा, आ रहे हैं अखिलेश जोशी बेटा, बिल्कुल आ रहे हैं, आपको कई बार बता दिया। प्रेजेंट आर्मी चीफ वो बता दिया आपका क्या आया था।
अनिल चौहान है,
सर जल्दी तेजी लिखो।
और बताइए फटाक से करते जाओ बेटा, जितने भी बच्चे हैं आपको कोई भी क्वेश्चन मिल रहा है ना तुरंत कमेंट बॉक्स में डाल दो कि भैया ये क्वेश्चन आया हुआ है। जिस भी बच्चे का जो भी क्वेश्चन आया है ना फटाक से डाल दो।
फादर ऑफ हिस्ट्री, फादर
एक एक क्वेश्चन का देखो, non verbal embedded alphabet coding decoding sir ने बता ही दिया, डाइसी बता, रीजनिंग का पूरा सर ने बता।
बता दिया है, रीजनिंग का बता दिया है। यहाँ पर कुछ सवाल हैं, यहाँ पर फादर ऑफ हिस्ट्री से भी सवाल पूछा गया है, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें तो रविशंकर पुरस्कार, ठीक है, आ, सितार वादक रविशंकर पुरस्कार के बारे में कुछ पूछा गया है,
हेरोडोटस, हेरोडोटस, हाँ क्या क्वेश्चन सर?
रविशंकर पुरस्कार के बारे में कुछ है। या बेसबॉल किस देश का राष्ट्रीय खेल है, बेसबॉल किस कंट्री का नेशनल गेम है, राष्ट्रीय खेल। उसके बाद अगर हम बात करें तो अठारह सौ सत्तावन क्रांति, 1857, प्रथम विश्व युद्ध।
सर एक क्वेश्चन है, हिंदू कॉलेज कहाँ पर है? हिंदू कॉलेज, एक क्वेश्चन आया, हिंदू कॉलेज कहाँ पर है सर?
लिख रहा हूँ
हिंदू कॉलेज सर लिख रहे हैं।
चलिए
बुक से एक क्वेश्चन था आपका बता दिया, और जितने भी
first governor general, first governor general.
सर।
एक इंग्लिश में वर्ड पूछा गया परव्यू, परव्यू का सिनोनिम्स पूछा गया है, परव्यू का सिनोनिम्स पूछा गया इंग्लिश में, है ना। इंग्लिश में अगर हम इंग्लिश की बात करें यहाँ पर, तो यहाँ पर एक शब्द पूछा गया है परव्यू का सिनोनिम्स,
एक
ठीक है, करंट में एक और सवाल है इसरो का। करंट में अगर हम बात करें यहाँ पर इसरो से भी सवाल पूछे गए, इसरो से। चलिए सर
एक क्वेश्चन आया है बेटा, गौर से देखेंगे, इधर मैथ का क्वेश्चन है। एक क्या है, दो क्वेश्चन है, एक आपका परसेंटेज से आया हुआ है, दूसरा आपका प्रॉफिट एंड लॉस से। किससे आया हुआ है? डिसऑनेस्ट सेलर। कौन सा है भैया? बेईमान, बेईमान दुकानदार। बेईमान दुकानदार क्या होता है? मान लो कोई दुकानदार है, कम सामान दे रहा है, तो जैसे इसमें पूछा हुआ है भैया दस परसेंट आर्टिकल वो क्या देता है, कम देता है, तो उसको कितने प्रतिशत का फायदा हुआ? आप सब लोग जानते हो बेटा टेन परसेंट की वैल्यू होती है एक बटे दस। दस सामान देने थे उसको, दे कितना रहा है वो नौ दे रहा है। बात किसकी हो रही है? आर्टिकल। प्राइस हमेशा उल्टा होता है, प्राइस की वैल्यू कितना आ गया नौ से दस, कितना एक का डिफरेंस कितने पे, नौ पे, तो हंड्रेड पे कितने का, ये कितना आ गया ग्यारह सही एक बटे नौ परसेंट, ये इसका था। साथ ही साथ एक आपका परसेंटेज से भी आया हुआ क्वेश्चन है। परसेंटेज क्या क्वेश्चन है बेटा, गौर से देखेंगे। मान लो कोई स्क्वायर है या कोई रेक्टेंगल है, उसकी लंबाई और चौड़ाई को कुछ बढ़ा दिया, स्क्वायर है, स्क्वायर किसको बोलते हैं आप सब लोग जानते हो भैया, वर्ग को स्क्वायर बोलते हैं। अब इसमें क्या कह रहा है कि आपका एक मान लो स्क्वायर, स्क्वायर की आपको पता है सभी साइडें बेटा बराबर होती है। स्क्वायर की यूनिट क्या होती है, तो आप बोलोगे सर स्क्वायर की यूनिट हमेशा मीटर स्क्वायर आएगा, सेंटीमीटर स्क्वायर आएगा, किलोमीटर स्क्वायर है, मतलब स्क्वायर तो रहेगा ही रहेगा। कहने का मतलब आपको मान लो ये दस परसेंट इंक्रीज हुआ तो टोटल इंक्रीज कितना हुआ, आप ऐसे भी कर सकते थे प्लस टेन प्लस ये plus x plus y plus x y by hundred, तो आप इसको दस प्लस दस बीस, और ये कितना आ गया भैया प्लस टेन इंटू टेन बटे हंड्रेड, दो जीरो कट जाएगी, ये आ जाएगा आपका इक्कीस परसेंट। कर सकते थे, रेशियो से कर दो। टेन परसेंट की वैल्यू कितना आ गया बेटा वन बाई टेन, दस की चीज कितने में है ग्यारह में, और कितनी बार करना पड़ेगा दो बार। दस की चीज कितने में ग्यारह है, सौ की चीज कितना आ गया एक सौ इक्कीस, इक्कीस परसेंट बढ़ रहा है। ये दो क्वेश्चन आपके आपकी तरफ से आए हैं। एंटोनिम कहां से पढ़ें, एंटोनिम बताया जाए।
बेटा एंटोनिम देखो वोकैब के लिए एक बहुत अच्छी किताब है, है ना, मैंने बार बार बोला है, अगर आप उस किताब को फॉलो करते हैं तो वो भी अच्छा है। बाकी अगर आप इंग्लिश के मॉक टेस्ट अगर OLIVEBOARD के दिए हैं बेटा तो वो भी आपके लिए सफिशिएंट बनता है, सफिशिएंट, सफिशिएंट, ठीक है।
OLIVEBOARD का बेस्ट है बेटा, मॉक टेस्ट OLIVEBOARD का सबसे बेस्ट है, अगर लगा रहे हो तो।
लेकिन मैं अगर आप लोग पूछ ही रहे हैं किसी किताब के बारे में पार्टिकुलर पढ़ना है तो ब्लैक बुक का पढ़ लो, ब्लैक बुक का वोकेबलरी आता है बेटा वो पढ़ लो, ठीक है, बहुत अच्छी किताब है। एक बार यहाँ पर देखो इंग्लिश में कुछ वर्ड जो है वो पूछे गए हैं, उस वर्ड के बारे में एक डिस्कस करते हैं हम यहाँ पर। हमने यहाँ पे बताया था अभी तक आपको लोगों, आप सभी लोगों को यहाँ पर कि यहाँ पर एक वर्ड पूछा गया है ना, परव्यू का सिनोनिम्स, एक आपका डिलीजेंट पूछा गया है, डिलीजेंट, ठीक है, डिलीजेंट भी वर्ड आपका पूछा गया यहाँ पर, जिसका यहाँ पर सिनोनिम बताना, सिनोनिम्स ही यहाँ पर उसका भी बताना था, ठीक है, सिनोनिम्स। ऑल आई ऑन, एक फ्रेज पूछा गया ऑल आई ऑन, ठीक है। चलिए
तो ये क्वेश्चन आपके थे, और भी जानने की कोशिश करेंगे, आपके पास कोई हो तो भेज दो। करंट अफेयर का लेवल क्या है सर, एक बच्चा पूछ रहा है।
करंट अफेयर्स का लेवल जो है
लो टू मीडियम है बेटा,
लो टू
एक्टिव
मतलब
मीडियम है, लो टू मीडियम है।
एक्टिव और एक्टिव पैसिव वॉइस से भी सवाल आपके इंग्लिश में आ रहे हैं।
पूरा का पूरा का पूरा ssc बोर्ड से ही आ रहा है, जाके वो कर लो,
हम्म।
बिल्कुल
आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है। और दूसरा शॉर्टकट बता दूं, सर की दो घंटे की बेटा करंट अफेयर की क्लास है, वो जाके कर लो, उसी में से फंस रहा है। सर कितने क्वेश्चन अब तक पिछले फर्स्ट शिफ्ट में फंस चुके हैं, एक बार बच्चों को बता दो।
आ, बच्चे अभी आप लोग देखोगे टॉप हंड्रेड क्वेश्चंस के नाम से आपका जीएस जीके का सेशन चल रहा था, उससे प्यारे बच्चों डायरेक्ट आप देखोगे कि छह सात क्वेश्चंस तो डायरेक्ट उससे फंसे हुए हैं, और उसके अलावा जो ssc बोल्ट है हमारा उससे पूरे के पूरे क्वेश्चन पूछ गए हैं। तो टॉप हंड्रेड से क्वेश्चन बच्चे आप देख सकते हो कि छह से सात क्वेश्चन पूछ दिए हैं, तो ये मतलब कितना आपके लिए फायदेमंद होगा।
योगा डे
आप लोग सब लोग टॉप हंड्रेड क्वेश्चन जो है उसको जाके तुरंत देखिए, आपके लिए बहुत ही फायदेमंद होगा, बहुत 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 ज्यादा फायदेमंद होगा प्यारे बच्चों। करंट अफेयर्स की बात बता रहा हूं।
बेटा, एक बार जितने लोग देख रहे हो सभी लोग लाइक कर देंगे, है ना। सभी लोग जितने लोग देख रहे हैं सभी लोग एक बार सेशन को लाइक कर देंगे। Telegram link of SSC Oliveboard, एक बार मैं यहाँ पर टेक्निकल टीम से गुजारिश करूंगा कि एक बार सर आप यहाँ पर टेलीग्राम लिंक जो है वो पिंग कर दें चैट में, ताकि बच्चे ज्वाइन कर ले जल्दी से।
वॉइस ऑन नरेशन का बेटा अभी तक आप लोगों ने कुछ बताया नहीं है, अगर
एक्टिव और एक्टिव, एक्टिव वॉइस और पैसिव वॉइस से सवाल आए हैं, आए हैं।
ठीक है।
उसके बाद अगर हम बात करें यहाँ पर इंग्लिश में बेटा, तो इंग्लिश में देखो क्लोज टेस्ट आपका पूछा गया है ना, क्लोज टेस्ट से सवाल आपके पूछे गए हैं।
टेलीग्राम
उसके बाद अगर बात करें यहाँ पर पैराजम्बल्ड
सर एक बार मैं इनको सुबह का पैटर्न और बताए दे रहा हूँ, आप एक बार बता दीजिए, फिर सुबह वाले जितने भी क्वेश्चन आए हुए हैं ना, सुबह की शिफ्ट में जो डिस्कस कराया था मैं आपको लिए ओपन कर दे रहा हूँ, आपको बेसिक आइडिया भी पता चल जाएगा कि सुबह कौन कौन से वाले क्वेश्चन थे। देखिए ये है भैया क्लोज टेस्ट है, पैरा जंबल है, इडियम्स है, और साथ ही साथ आपके कॉम्प्रिहेंशन भी है।
पैसेज,
एक पैसेज आया हुआ है, पैसेज से कम से कम चार से पांच क्वेश्चन होंगे आपके।
एक्टिव पैसिव से दो सवाल, एक्टिव पैसिव से दो सवाल हैं। और ये आपके कुछ वर्ड दिए गए यहाँ पर, है ना।
चल
एक स्पेलिंग जो है, स्पेलिंग जो आपका पूछा गया है वो पेयर्स का पूछा गया है ना, पेयर्स वो सही स्पेल है गलत है वो पूछा गया। चलिए सर एक बार आगे बताएंगे।
एक एक बार ये देखो बेटा, मैं आपको दिखाना चाहूंगा जो आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट भी है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। एक बार एक मिनट का टाइम दो, ये देखें, ये पीडीएफ थी हमारी जो हमने आपको सुबह अवेलेबल कराई थी। सबसे पहले लेवल क्या था वो भी डिस्कस करेंगे। सर ये है आपका, अगर मैं बात करूं तो ये देखो ये किसका है, सर डिस्कस करके बताएंगे। सर एक बार बच्चों को बता देना क्या क्या था।
बिल्कुल, यहाँ पर अगर आप देखेंगे बेटा यहाँ पर तो रीजनिंग में हमने ये बताया था आप लोगों को, रीजनिंग में जो पेपर रहा था वो आपका मतलब इजी टू मॉडरेट पेपर ही रहा था, लेकिन कुछ पोर्शन यहाँ पर बच्चे बोल रहे थे कि सर कुछ ना कुछ पोर्शन यहाँ पर टाइम ले रहा था, तो वो टाइम लेना पोर्शन आपका सिटिंग अरेंजमेंट था एक। अगर हम पूरा बात करें यहाँ पर तो बेटा आपका सिटिंग अरेंजमेंट है ना, उसके बाद ब्लड रिलेशन वो भी कोडेड फॉर्मेट में। बच्चे कह रहे थे कि मतलब जब क्लास हम करवाए हैं तो बच्चे का कहना यह था कि सर कोडेड में नहीं पूछा जाएगा, लेकिन सीपीओ में आपने देखा जब सीपीओ का एग्जाम हुआ था तब, तब भी आपको पूछा गया था, है ना, तब भी।
एक बच्चे का क्वेश्चन है सर, श्रीवास्तव करके, मेरे दोस्त ने अठहत्तर अटेम्प्ट किए हैं, आपसे पढ़ा था। चलिए थैंक यू सो मच, बहुत बढ़िया।
चलिए बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया।
आपका मेंस की भी बेटा, आपकी मेंस की भी क्लास स्टार्ट होंगी, मेंस भी यहीं कराया जाएगा, आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है, सब कुछ यहीं मिलेगा आपको, ऑल इन वन सारी चीजें यहीं मिलेंगी।
मेंस के भी होगी, बिल्कुल बिल्कुल। जब अगर बेटा हम यहाँ पर बोल रहे हैं ना, हम यूट्यूब पे लाइव चीजें बोलते हैं, हजारों लोग देखते हैं उस चीज को, तो अगर हम यहाँ पर बोल रहे हैं कि बेटा पेपर इससे बाहर नहीं आएगा, ये तैयारी कर लो, मतलब हम कुछ सोच के पूरी रिसर्च करके ही बोलते हैं आप लोगों को ये बात।
एक बार आगे बढ़ के देखो, अगर मैं सुबह बात करूं, सुबह वाले का पेपर पैटर्न क्या रहा है सुबह वाले का, तो गौर से देखेंगे बेटा, ये है आपका ज्योमेट्री से आपके हैं तीन से चार क्वेश्चन, नंबर सिस्टम से आपका बना है, प्रॉफिट लॉस से आपके तीन से चार क्वेश्चन बने हैं, डीआई जो आ रहा है आपका सुबह बार ग्राफ में से आया था, सुबह का है ये, ट्रिग्नोमेट्री से बेटा एक से दो क्वेश्चन बन रहे हैं, साथ ही साथ एचसीएफ एलसीएम से भी आपका बना है, मेंसुरेशन से अगर मैं गौर से देखूं तो एक मोटा मोटी मेरी बात समझ में आ रही है, आज से पहले अर्थमेटिक का पोर्शन बहुत ज्यादा आया करता था, लेकिन इस बार से पैटर्न थोड़ा सा चेंज किया है और एडवांस वाला पोर्शन थोड़ा सा बढ़ा दिया है, तो एडवांस पे भी अगली बार से फोकस करना पड़ेगा अगर सिलेक्शन चाहिए तो।
बिल्कुल चेंज हुआ है।
आगे देखने की कोशिश करते हैं सर, एसआईसीआई से तीन क्वेश्चन थे, एलजबरा से भी दो से तीन क्वेश्चन थे, और एक बच्चे ने बताया सर प्रोबेबिलिटी से भी, सर प्रायिकता से, संभावना से भी एक क्वेश्चन था, साथ ही साथ मीडियन मोड और मीन से भी आपका एक क्वेश्चन बना है, टाइम एंड वर्क से भी है सर, टाइम एंड डिस्टेंस से भी है, और मिक्सचर एलिगेशन।
सर एक बच्चा दीपक है, दीपक बोल रहा है कि सर इंग्लिश में हमने, इंग्लिश में मैंने 24 किए हैं विथ 95% एक्यूरेसी, थैंक्स सर, बहुत बढ़िया।
अगर चले जबरदस्त बेटा, इस बार फोड़ दो ना, क्यों पंचवर्षीय योजना क्यों बनाना, सत्ताईस हजार वैकेंसी में
बिल्कुल बिल्कुल, इस बार निकल जाना है।
निकल जाना है, निकल जाएगा।
अभी नहीं आया तो फिर कब आएगा। ये लीजिए भैया, ये आपके और हैं, ये करंट है जी के जो थी आपकी कौन सी आई थी, मॉडरेट, मतलब इजी टू मॉडरेट बोल सकते हैं, जिसमें टेम्पल से क्वेश्चन था, पांच से छह क्वेश्चन करंट अफेयर के थे। अब क्वेश्चन बनता है करंट अफेयर सर कहां से करेंगे, तो बेटा one time solution, SSC bolt, SSC bolt, SSC bolt, SSC bolt और SSC बोल्ट, ये यही है, ये ये पढ़ लेना, इसके अलावा कुछ नहीं।
SSC bolt, one time solution, one time solution, बस यही से लिख के ले लो।
अगर एक भी बाहर चला जाए आप आके मुझे बता देना भैया आपने क्या बोला था। तीन से चार क्वेश्चन साइंस से है, स्टैटिक जी के थोड़ी सी हार्ड आ रही है, मतलब आपको पता ही है उल्टी सीधी चीजें पूछता है। बाकी का मॉलिकुलर फॉर्मूला ऑफ केमिकल ये कुछ वो था, लाइम का था, और एक एक पूछा गया था सर अगर हम कोयल को मतलब आ, कोल को जलाएं, कोयले को जला जलाते हैं तो कौन सी गैस उत्पन्न होती है।
यहाँ पर एक लाइम का पूछा गया था, लाइम कैल्शियम ऑक्साइड CaO, उसके बारे में पूछा गया था। जलाते हैं तो हाँ,
कार्बन डाइऑक्साइड और कार्बन मोनोऑक्साइड।
और एक क्वेश्चन आया है आपका हड़प्पा साइड से और सीपीडीटी से भी है।
चेयरमैन, उसके चेयरमैन पूछा गया था,
इंग्लिश जो थी आपकी इजी टू मॉडरेट थी, जैसा कि सर ने पहले ही बता दिया है। आपका रीजनिंग में काउंटिंग ऑफ फिगर <laughs> बीच में बेटा ऐसा हो रहा है जैसे आप बीच में बताए दे रहे हो, इंग्लिश वाला समझा रहे थे, आपका रीजनिंग भी शामिल हो गया, लेकिन आपको तो क्वेश्चन से मतलब है।
आया है। बिल्कुल। यहाँ पर एग्जैक्ट देखेंगे रीजनिंग का यहाँ पर लिखा गया है कोडेड ब्लड रिलेशन तीन सवाल, मिरर से सवाल पूछा गया, डिक्शनरी से पूछा गया वर्ड फॉर्मेशन वाला, या जो अरेंज करते हैं आप लॉजिकल सीक्वेंस ऑफ वर्ड वाला वो पूछा गया, डाइस से सवाल आपके पूछे गए, एनालॉजी से पूछे गए, क्लासिफिकेशन से पूछ, पूछे गए सवाल।
तो कहीं ना कहीं अगर सर मैं मोटा मोटी करूं तो सब कुछ पूरा सिलेबस ही पूछ
सिलेबस
बिल्कुल।
लिया, ये याद रखना कि
और सर अगर बच्चे हमारी क्लास किए हैं पहले तो जितना मॉक टेस्ट में बेटा हम आप लोग को करवाते आए हैं, जो जो टॉपिक करवाते आए हैं, सेलेक्टेड टॉपिक, बिल्कुल सेलेक्टेड
तो तो वो करके आ रहे हैं। <laughs> बच्चे बच्चे बोल रहे हैं सर केस होगा तुम पे जेल जाओगे,
बेटा, कोई दिक्कत नहीं है,
कोई दिक्कत नहीं है,
कोई बात नहीं, आ, आ,
कोई दिक्कत नहीं है बेटा,
आपके लिए ये भी कर लेंगे, आपके लिए
आ, आपके लिए ये भी कर लेंगे,
जंग जंग शुरू हो चुकी है।
ये भी कर लेंगे, जंग शुरू है।
बस आप मिलने आ जाना, आराम से वहीं बैठ के गप्पे लड़ाएंगे।
बस बस बस, खाना खाने पहुंचा देना आप मुझे बस।
इधर देखे तीन से चार क्वेश्चन आपके ट्रिकी थे, मैथ इजी टू मॉडरेट था, रीजनिंग का सर ने बता ही दिया। मैं आगे बात करूं तो ये इंग्लिश वाला फर्स्ट शिफ्ट का है, क्या क्या आया था सर? पैसेज था, क्लोज टेस्ट था, कंप्रेंशन पैसेज वही हो गया, फ्रेज था, एप्पल पाई ऑर्डर, फिलर आपके आ रहे हैं, पूछ रहे हैं ना कि भैया फिलर भी है, एक दो बच्चे ने कमेंट करके पूछा था एरर के लिए क्या करूं, एरर के लिए कुछ मत करो बेटा, प्रैक्टिस करो सिर्फ, तभी रिमूव होंगे।
क्लोज टेस्ट,
एक आपका डेगलर था भैया, पी क्यू आर एस करके जैसे चार स्टेटमेंट दे देगा, पहले कौन सा आएगा बाद में कौन सा आएगा, और ऑस्ट्रोसाइज था, एंटोनिम सिनोनिम आपके थे, एक आपका रिबेलियन था और हॉस्पिटलिटी, दो वर्ड आपके ये थे।
ऑस्ट्रोसाइज एक वर्ड था, हॉस्पिटलिटी।
साथ ही साथ मैं अगर बात करूं तो
सर बच्चे के काफी सवाल आए, ssc बोल्ट कहाँ मिलेगा, ये जो रामबाण है जड़ी बूटी जो निकाले वो कहाँ मिलेगा बच्चों को, ये बताओ सर।
ये ये सर बता ही देते हैं, अब बच्चों का ना दुख दर्द हमसे देखा नहीं जाता, क्या करें हमारा तो ये ये क्या करें, हमारा तो दिल ही कुछ ऐसा है कि हम हमसे ना आपका दुख दर्द देखा नहीं जाता।
बिल्कुल सर, ये सर गेम चेंजर है सर, बच्चों के लिए गेम चेंजर, ये सर गेम चेंजर है। बस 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 बस
चले देखो ये रहा भैया, सीधा सीधा ये सर डाउनलोड हो गया, यहां से आप जाओगे, ये जाओ, देखो सबसे पहले कुछ ऐसा,
कंटिन्यू,
चलो देखो ये Olivebaord का है, वेबसाइट है भैया, ये मेन Olivebaord की। ssc बोल्ट कहाँ मिलेगा वो आपको बताएंगे। देखो सबसे पहले ये ऐसा पेज खुल के आएगा आपके सामने, आप उसको लॉगिन कर लेना। उसके बाद कहाँ जाओगे, ssc एग्जाम पे, ये है बेटा ये वाला ऑप्शन ssc एग्जाम, दूसरा वाला ऑप्शन है, यहाँ पे चले जाना और फिर नीचे आना, नीचे नीचे नीचे, देखो यहाँ है कोने में, सबसे कोने में है भैया, मिल गया।
व्यू मोर कर दो, व्यू मोर कर दो यहाँ से।
एक मिनट एक मिनट सर, बस मैं इनको बता दूं। देखिए ये कर दिया व्यू मोर, देखो भैया साफ साफ लिखा हुआ है नवंबर का, अक्टूबर का, सितंबर का, अगस्त का, जुलाई का, जून का, मई का, अप्रैल का, मार्च का, ठीक है। अगर और चाहिए तो और भी प्रीवियस निकल आएंगे, कोई दिक्कत नहीं।
बिल्कुल बिल्कुल सर,
अब ये सर करने कैसे है, कुछ मत करना, सिंपल सा। मान लो मैंने इस पे क्लिक किया, खुल गया।
समझ लेना बेटा SSC बोर्ड के लिए, बिकॉज टीएससी वाले हर पेपर में कुछ क्वेश्चन चेंज होता है। हाँ तो क्या दिक्कत है, करने दो। देखो
करने तो बेटा हम टीसीएस से दो कदम आगे हैं, तुम SSC बोल्ट पढ़ के जाओ, अगर क्वेश्चन गलत हो तो बता, बता बताना फिर उसके बाद।
दो इतनी तैयारी करा दी है ना कि अब इससे बाहर भी क्या जाएगा, मुझे ये तो बताओ।
बिल्कुल
ये है भैया SSC बोल्ट का ये है, देखो रंग रूप आपने देख लिया होगा क्या क्या है इसमें।
बिल्कुल, पोल मंथली करंट अफेयर्स, सारी चीजें,
आपकी स्कीम है, अवार्ड है, इंपॉर्टेंट डेज है, सबमिट है, डिफेंस है, बुक है, ऑथर है।
बुक एंड ऑथर,
ये वन टाइम सॉल्यूशन है, ऐसा नहीं सिर्फ इसी के लिए, कोई भी कंपटीशन दोगे सब कुछ मिलेगा।
सब कुछ के लिए।
अब जो आगे पढ़ते चले जाओगे ना तो आगे इसमें सारे के सारे पेज भी आपको आगे आते चले जाएंगे। ये लीजिए, वीकली टेस्ट आप दोगे तो 200 में 200 आएंगे। ये देखिए, ये बेटा प्रॉपर तरीके से है आप लोगों का, अगर देख पा रहे होगे, हमारा कैमरा ले पा रहा होगा। बीच बीच में आपको ये, ये भी मिलेगा मॉक टेस्ट का, ठीक है। ये लीजिए, सब कुछ दिया हुआ है, सब कुछ दिया हुआ है। देखो ये अपने रविंदर सर और निखिल सर भी आ गए बीच में। ये लीजिए, और आगे बढ़ते हैं भैया। ये लीजिए, ये पूरा का पूरा पीडीएफ है, जिस महीने का भी चाहिए ना आपको उस महीने का मिल जाएगा। मुझे उम्मीद है आपको समझ में आ गया हो। सर 22 इन मैथ, 25 इन रीजनिंग, 24 in English, 20 in GS, overall 91 attempt with 90% accuracy.
वाह,
Thanks a lot sir.
very good.
Mains के लिए भी आप ही कराना प्लीज। दीपक यादव, बिल्कुल कराएंगे बेटा, टेंशन मत लो।
कंटिन्यू कराएंगे बेटा, सब करेंगे, सब कराएंगे बेटा, सब कराएंगे,
जैसे ही एनालिसिस खत्म होती है मेंस की क्लास, तुरंत उसी टाइम पे तुरंत स्टार्ट कर देंगे।
तुरंत स्टार्ट।
देखो आप लोग डिमांड करोगे, आपकी कोई बात टाली है आज तक? एक बार बताओ, आपकी कोई बात टाली हो तो बताओ कि सर हाँ हमने ये बोला था, हमारी बात, सब कुछ आप लोगों का ही है और आपके लिए ही है, ठीक है। तो ये प्रॉपर था आप लोगों का, ठीक है। और बाकी का सोनू सर आपको बताएंगे फिर आगे क्या कर। सर थोड़ा स्ट्रेस हो रहा है फॉर जीएस, सर बताइए।
नहीं नहीं नहीं, स्ट्रेस नहीं, स्ट्रेस नहीं बेटा,
जीएस जी
देखिए बेटा, ज- अभी स्ट्रेस करके आप अपने को परेशान करोगे, बिल्कुल आपको स्ट्रेस नहीं लेना है।
स्ट्रेस नहीं।
जो आपने पढ़ा है उसी को पढ़िए। आपको मैं बता दे रहा हूं स्पेसिफिकली कि किस टॉपिक से सबसे ज्यादा पूछा जा रहा है। मॉडर्न इंडिया से सबसे ज्यादा हिस्ट्री में पूछा गया है, मिडाइवल से आपका मुगल एरा जो है उसको सबसे ज्यादा पूछा गया है, और हड़प्पन साइट से कुछ क्वेश्चन आए थे, तो हड़प्पन साइट्स का मेरे को, मेरे वीडियोज आपके पड़े हुए हैं यूट्यूब पे, उसको आप देख लीजिए। मॉडर्न इंडिया के स्पेशली सेशंस मैंने लगाया एमसीक्यू, उसको देख लीजिए, वो सारे फ्रीडम स्ट्रगल से रिलेटेड हैं। और आपका जो ये मुगल एरा वाला है उसको आप अपने पास से पढ़ लीजिए। इसके अलावा प्यारे बच्चों, पॉलिटी को आप अमेंडमेंट्स पढ़ लीजिए, जितने भी अमेंडमेंट्स हैं, जितने भी हमारे आर्टिकल्स हैं उनको ऊपर ऊपर से देख लीजिए, जितने भी हमारे एग्जीक्यूटिव बॉडीज हैं, प्रेसिडेंट हो गए, गवर्नर हो गए, इन सारी चीजों को पढ़ लीजिए। इसके अलावा प्यारे बच्चों, करंट अफेयर्स में जो आपका एक साल का है उसमें भी स्पेसिफिकली अगर हम बात करें, मैं बार बार बोल रहा हूं, करंट बोल्ट्स को, हमारे बोल्ट्स को पढ़िए। इसमें भी स्पोर्ट्स वाला जो है, फिर जितने भी एक्सरसाइजेज हैं, उसके बाद जितने भी इसमें बुक्स ऑथर्स हैं, उसके बाद जितने भी आपके नई नियुक्तियां हैं, इन चीजों को विशेष ध्यान से पढ़ के जाएं और स्ट्रेस बिल्कुल नहीं लीजिए। स्ट्रेस लीजिएगा तो क्वेश्चन गड़बड़ हो जाएगा, जो आता हुआ होगा वो भी गड़बड़ हो जाएगा, ये सोच के कि अरे मेरे तो, मैंने तो ज्यादा सोच लिया, ये बिल्कुल नहीं करना है। If you speak in English it will be helpful to all. Okay okay Pawan, We will speak in English further, ठीक है? Don't worry, don't worry, stress हो रहा है।
कुछ सर, कुछ यहाँ पर कुछ पोर्शंस आए हैं जो कि अभी आपके शिफ्ट टू में कुछ सवाल आए हैं, जैसे कि वाइस प्रेसिडेंट से पूछा गया है ना, उसके बाद ट्विटर से किसी अपॉइंटमेंट को लेकर पूछा गया है, सी ए ओ एच होल टू का वैलेंसी क्या पूछा, साइंस में पूछा गया है, आर्टिकल ट्वेंटी वन ए से पूछा गया है, I think से एजुकेशन से है।
हाँ हाँ हाँ,
बिल्कुल
एजुकेशन से है, right to education. Sir GS easy ही है,
काफी यूट्यूब वाले टफ बता रहे हैं, but sir really GS overall easy to easy to moderate है बेटा, कोई दिक्कत नहीं है, easy to moderate paper रहा है
easy to मॉडरेट है बेटा, इजी टू मॉडरेट है, it is easy to moderate बेटा, it is easy to moderate.
Easy उन लोगों के लिए है जिन्होंने
जिन्होंने
जो पढ़े हैं।
पढ़ा,
पढ़ा है, हाँ
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
मॉडरेट उनके लिए है जिन्होंने थोड़ा सा कम पढ़ा है, और हार्ड उन लोगों के लिए है जिन्होंने <laughs> बिल्कुल पढ़ा ही नहीं है,
तो थोड़ा कम पढ़ा है, और जिन्होंने बिल्कुल ही नहीं पढ़ा है,
और और सर एक, एक और करेंगे सर हलवा, जिसने सर की क्लास करी और यहाँ पर बोल्ड पढ़ा उसके लिए हलवा है पूरा जीएस पेपर।
ठीक है। हलवा। और सर
अच्छा स्कोर करें, बारह से तेरह करंट अफेयर्स एग्जैक्ट सवाल पूछे गए हैं, एग्जैक्ट एग्जैक्ट
बिल्कुल पूछे गए, बिल्कुल बिल्कुल टॉप हंड्रेड क्वेश्चन।
एक बच्चा पूछ रहा है वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन आया था बेटा, अभी तक तो आपने नहीं बताया वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन, सिर्फ एक एप्पल पाई ऑर्डर का वो आया था, फ्रेज आया था, लेकिन वर्ड वर्ड सब्स्टिट्यूशन अभी तक नहीं आया।
फ्रेज आया था सर वो। हाँ
बाकी का आप
आगे शिफ्ट में हो सकता है पूछा जाए, है ना, लेकिन अभी तक
अगर हम लोग पेपर देने जाते तो बेटा सारा पेपर आप लोगों को एज it is बता देते, लेकिन आप लोग क्वेश्चन बताओगे तभी तो आगे हम बता पाएंगे।
<laughs> बिल्कुल
जो जो थे सारे के सारे क्वेश्चन आप लोगों को प्रॉपर तरीके से बता दिए।
बिल्कुल बिल्कुल। और सर एक बार ये नंबर बच्चों को दिखा दिया जाए ताकि अगर उनके पास कोई इंफॉर्मेशन है
एक बार अगर आगे कोई हो तो एक बार भेज दो, वैसे पहले
या कॉल कर लो, अगर किसी ने एग्जाम दिया है, किसी ने एग्जाम दिया है, निकले हैं बेटा, तो एक बार कॉल कर लेंगे इस नंबर पे, तो कॉल इस पे जाएगा सर, इस पे जाएगा कॉल।
कॉल नहीं जाएगा सर, इस पे सिर्फ व्हाट्सएप नंबर इस पे जाएगा, ये ले लो, इस पे कॉल का नंबर है बेटा, इस पे दोनों में से व्हाट्सअप करना है तो इस पे कर दो, कॉल करना है तो इस पे कर दो।
बिल्कुल एक बार कॉल कर लीजिए और जितने भी आप अटेम्प्ट किए हैं क्या रहे सवाल आप बता सकते हैं एक बार जल्दी से, सभी के पास मौका है।
सर SSC जीडी के डेट एक्सटेंड के लिए कुछ कीजिए प्लीज। शिवानी बहुत टाइम है बेटा, डेढ़ महीना है SSC जीडी का डेट है।
बिल्कुल दस जनवरी के बाद ना सर
सर SSC जीडी से मुझे एक बात याद आ गई, SSC जीडी का ये लो, सुनो भैया, SSC जीडी का देखो, SSC जीडी का भी मैं लाइव ही बताऊंगा आप लोगों को, ऐसे नहीं काम बनेगा, रुको। सर SSC जीडी की बात आ गई तो कहाँ गया हमारा OLIVEBOARD, खोल दो सबसे पहले, खुल जा सिम सिम, यहाँ से खोलिए OLIVEBOARD, OLIVEBOARD ये खुल गया आपका OLIVEBOARD, ठीक है। यहाँ जैसे ही जाओगे वेब पे तो सबसे पहले आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा, कहाँ गया सर हमारा SSC जीडी का भी ऑप्शन रहा होगा एक, ये रहा SSC एग्जाम पे जाके और फिर जाना आप SSC जीडी, SSC जीडी ऊपर ही रहा होगा, ये रहा SSC जीडी कांस्टेबल। अब जैसे ही नीचे आओगे, ये तो पूरा डिटेल है सर,
कोर्स को देखना है।
कोर्स का देखना था, कोर्स का देखना था कि एक आ, आप लोगों के लिए बेटा क्रैश कोर्स लेके आए हैं SSC जीडी का, जो किस नाम से है, योद्धा बैच से। उसकी फीस इतनी कम है ना, इतनी कम है, आप भी बोलोगे भैया इससे अच्छा फ्री रख देते, पर कुछ चीजें होती हैं कि बेटा हमको भी खर्चा चलाना होता है, तो इसलिए उन चीजों को फ्री नहीं रख सकते।
बिल्कुल बिल्कुल सर, बिल्कुल।
सिर्फ चार सौ कुछ रुपए है, ठीक है। चले सर इंग्लिश में थे सनराइज इन द ये वाला, अच्छा सनराइज इन द ईस्ट ये वाला पैसेज था। सर मैंने आपसे जीएस पढ़ा था, बहुत इजी लग रहा था, thanks Oliveboard, learn with Atul.
चलिए welcome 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 आपका भी
Thank you भैया, thank you, thank you.
चलिए welcome. ये आप लोगों का प्यार ही है थोड़ा सा।
प्यार है, प्यार है,
सर एक चीज तो है, जब बच्चे बोलते हैं ना तो ऐसा लगता है कि हाँ हमारा ना पढ़ाना वसूल हो गया, एक
वसूल हो गया और एक हम
हम्म,
अलग सी सही,
सही डायरेक्शन में जा रहे हैं सर बच्चों को लेके,
सही डायरेक्शन में जा रहे बच्चों।
एक अलग सी रेस्पेक्ट मिलती है। चलिए थैंक यू सो मच.
क्योंकि एक साफ बात है यहाँ पर पैटर्न चेंज हुआ यहाँ पर, है ना। अब इस साल पैटर्न चेंज हुआ, सबके लिए एक नई शुरुआत आई है, सबके लिए एक नई शुरुआत है और हमने भी शुरुआत ही करी एक नई, क्योंकि बेटा जो चलता आया वो थोड़ा अब चेंज कर रहा है। तो हमने भी एक रिसर्च करा कि चलो ठीक है बच्चों को इस तरीके से यहाँ पर तैयारी कराया जाए ताकि वो पेपर में अच्छा कर सकते हैं
और एक चीज और, शाम में पांच बजे पूरे दिन का, पूरे दिन जितने भी शिफ्ट में आए हुए क्वेश्चन है, चाहे वो मैथ के रहे हो सर, चाहे रीजनिंग के रहे हो, चाहे आपका इंग्लिश का रहा हो या जीके जीएस रहा हो, पूरे दिन की अगर मैं चारों शिफ्ट की बात करूं तो पांच बजे उन सब का निचोड़ होगा।
पूरा दिन का।
सभी बच्चों को आना है पांच बजे।
सर यहाँ पर पूछ रहे हैं कि यहाँ पर कल्याण जो है पूछ रहे हैं कि सर विच प्लेलिस्ट फॉलो। बेटा Olivebaord ssc चैनल पे अभी जहां वीडियो देख रहे हो उसके प्लेलिस्ट सेक्शन में जाओ, मैथ की पूरी प्लेलिस्ट, रीजनिंग की पूरी प्लेलिस्ट, जीएस की पूरी प्लेलिस्ट अवेलेबल है। आप सारी वीडियोस एक्सेस कर सकते हैं, सारी वीडियोस। और बाकी अगर टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लोगे तो वहां पर सारी प्लेलिस्ट एक बार शेयर कर दिया जाएगा वहां पर।
एक बच्चे का क्वेश्चन है सर SSC बोल्ट हिंदी में नहीं है क्या? हिंदी में तो बेटा मुझे लगता है नहीं है, बाकी का इंग्लिश में आप समझ सकते हो,
चलिए बहुत बहुत धन्यवाद अतुल आपका, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। ठीक है, बाकी अगर
पूछना पड़ेगा, मुझे उतना आइडिया है नहीं बेटा SSC बोल्ट हिंदी में है या नहीं। मैं मैथ पढ़ाता हूँ तो एक बार आपको अभी इन्फॉर्म करके बताते हैं। हिंदी में थोड़ा सा मेरे हिसाब से नहीं है, बाकी का देखते हैं। ये सर आपके सारे क्वेश्चन हो गए जो आपने बता दिए हैं बच्चों को। एक बार कुछ और बताना हो तो जीके जीएस में आप बता दो। बाकी का ये नंबर है, व्हाट्सअप करके क्वेश्चन भेजना है इस पे भेज दो, कॉल करके बताना है बेटा इस पे बता दो। ये आपके हैं सारे के सारे क्वेश्चन प्लानिंग कमीशन से था सर, एक बार रिपीट कर दीजिए ताकि जो बच्चे नए जुड़े हैं उनको भी थोड़ा सा फायदा हो जाए।
देखिए प्यारे बच्चों, अभी अटॉर्नी जनरल से क्वेश्चन पूछा था कि विच आर्टिकल्स के थ्रू अटॉर्नी जनरल्स की नियुक्तियां होती हैं और किसके द्वारा होती है, तो प्यारे बच्चों आर्टिकल 76 के तहत होती है और इसका जो इसको नियुक्त करता है प्रेसिडेंट करता है। इसके अलावा प्यारे बच्चों आपका पूछ दिया था कि आपका प्लानिंग कमीशन कब आया था, तो 15 मार्च 1950 को आया था प्यारे बच्चों। फिर पूछ दिया था कि अटॉर्नी जनरल, अटॉर्नी जनरल से पूछ दिया, अगर पूछता है कि अभी कौन है वर्तमान में, तो वेंकट रमैया है। इसके बाद प्रेसिडेंट्स के बारे में पूछ दिया था प्यारे बच्चों की कौन सी प्रेसिडेंट हमारी जो द्रौपदी मुर्मू हैं वो किस ट्राइबल कम्युनिटी से हैं, तो वो संथाली ट्राइबल कम्युनिटी से हैं। इसके अलावा प्यारे बच्चों और क्या पूछा था, बाबर का पूछा था कि बाबर के द्वारा लड़े गए युद्ध, आखिरी युद्ध कौन था, तो प्यारे बच्चों बाबर का द्वारा आखिरी युद्ध था जो था वो घाघरा था, जो पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी में नाइनटीन फिफ्टीन ट्वेंटी नाइन में लड़ा गया था प्यारे बच्चों। अगर हम और बात करते हैं, नॉर्वे का कैपिटल पूछा था, जिसका कैपिटल क्या था, ओस्लो था।
इसके बाद अगर हम बात करते हैं कि मीनाक्षी टेम्पल कहाँ एस्टेब्लिश्ड है, तो मीनाक्षी टेम्पल प्यारे बच्चों ये तमिलनाडु में एस्टेब्लिश्ड है। आप लोग अगर टॉप 100 क्वेश्चंस जो मैंने कराए हैं, अगर आप लोग उसको करंट को देख लीजिएगा तो प्यारे बच्चों डायरेक्ट फंसा है, उससे 8-10 क्वेश्चन डायरेक्ट फंस गया है। आप लोग जाएं और जरूर से देखें टॉप 100 क्वेश्चन, ये जो अभी मैंने 2 दिन से कराया था, परसों और कल जो कराया है उसको जाके देखें, तुरंत जाके देखें। आपका हिंदी इंग्लिश दोनों में बाइलिंगुअल है, किसी को प्रॉब्लम नहीं होगा, जिसको देखना है वो देख सकता है, हिंदी हो या इंग्लिश।
बिल्कुल। और जितने बच्चे ये पूछ रहे हैं कि ssc बोल्ट वाला जो मैगजीन है करंट अफेयर्स का वो कहाँ अवेलेबल होगा सर, तो वो आप एप्लीकेशन में जाइए, Olivebaord की एप्लीकेशन में जाएंगे, अपना लॉगिन कीजिए, लॉगिन करने के बाद आपको वहां पर अवेलेबल कराया गया है।
हाँ
बिल्कुल लेटेस्ट हर एक महीने का वीकली मिलेगा, मंथली मिलेगा, ईयरली मिलेगा, और क्या चाहिए, है ना। जाके वहां पर देख लो, ssc बोल्ट मैगजीन आपको अवेलेबल कराया गया है, आप पढ़ सकते हो आराम से जाके, ठीक है।
प्यारे बच्चों और कोई डाउट है तो पूछ लीजिए, जल्दी से पूछ लीजिए। हम लोग 5 बजे जो आ रहे हैं पूरा निचोड़ पे आ रहे हैं, पूरे निचोड़ पे आ रहे हैं, पूरे दिन का निचोड़ पे आ रहे हैं।
पूरा दिन का सर, पूरा दिन का।
अभी और कोई डाउट है? आर्टिकल 368 अमेंडमेंट है, अमेंडमेंट है प्यारे बच्चों, आर्टिकल 368 अमेंडमेंट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन है।
सर मैं एक ना बच्चों को एक चीज बताना चाहता हूँ, काफी बच्चे ये है कि गुड अटेम्प्ट क्या है, लगभग एवरेज
हाँ
हाँ
का मैं मोटा मोटी, हाँ
अभी अभी दो शिफ्ट में बच्चे ने मतलब कितना क्या किया है।
हम्म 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 हम्म
कितना क्या किया है तो मोटा मोटी मैं आपको बता देता हूँ, एक बार आ जाइए सभी बच्चे। चलिए एक मिनट,
एक बार बेटा सभी लोग शेयर करेंगे, एक बार सभी लोग जल्दी से शेयर कर दो और लाइक बढ़ाओ, है ना।
सभी लोग शेयर कर दीजिए, बहुत ही, हाँ लाइक बढ़ाइए, लाइक बढ़ाइए इसको।
एक बार हम यहाँ पर जो हमारे दो शिफ्ट हो चुके हैं, इस दो शिफ्ट में बच्चों का एक गुड अटेम्प्ट क्या रहा है, मैक्सिमम नंबर ऑफ स्टूडेंट ने कितना अटेम्प्ट किया है, उसके बारे में एक बार हम डिस्कस करेंगे यहाँ पर।
तो एक बार फटाक से आ जाइए। देखो भैया एवरेज अटेम्प्ट बता रहा हूँ, ध्यान से सुनना आराम से, ठीक है। जो एवरेज अटेम्प्ट क्या होता है कि मान लो मैं एवरेज बच्चा हूं, मेरी तैयारी ना बहुत अच्छी है ना बहुत ज्यादा बुरी है, एवरेज अटेम्प्ट। ध्यान से सुनना सभी बच्चे। सबसे पहले मैं स्टार्ट करता हूं आप लोगों के रीजनिंग से। रीजनिंग की अगर मैं बात करूं तो नॉर्मली अगर मैं जैसे बच्चों का रेस्पॉन्स आया है तो वो बोल रहे हैं कि सर आराम से 22 से 23 क्वेश्चन वो कर पा रहे हैं, रीजनिंग में कोई भी प्रॉब्लम नहीं हो रही, बहुत ही आसानी से कर पा रहे हैं। अगर ये 22 क्वेश्चन आप कर पा रहे हो तो इसका मतलब सीधा सीधा आपका 44 नंबर आ गया होगा। बोलो भाई डबल ही है सर, डबल ही है।
बिल्कुल बिल्कुल सर,
22 का कितना हो गया डबल 44। अगर मैं आगे बात करूं तो इंग्लिश की, अगर इंग्लिश थोड़ी सी टफ है, जैसे एंटोनिम सिनोनिम आपके थोड़े वैसे आ रहे हैं, बच्चों को नहीं याद है, कोई बात नहीं, इंग्लिश में आप 18 भी क्वेश्चन कर पा रहे हो तो भी कोई बात नहीं है। 18 दूनी कितना आ गया तो आप बोलोगे भैया 36 मार्क्स आ गए। ये आपके क्या दे रखे हैं तो आप बोलोगे भैया मार्क्स है ये, ये क्या है आपके मार्क्स। अगर आगे मैं बात करूं मैथ, मैथ में क्या है कि थोड़ा सा लेंदी है और इसमें जो पोर्शन आ रहा है वो ज्योमेट्री का ज्यादा आ रहा है। बच्चे अभी तक तैयार नहीं थे ज्योमेट्री को करने के लिए, तो उनको मैं बता दूं कि पेपर बहुत ज्यादा टफ तो नहीं बोल सकते, पर वो टाइम की वजह से उसको नहीं कर पा रहे।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो जो एवरेज अटेम्प्ट आ रहा है वो आ रहा है आपका 15 क्वेश्चन के आसपास।
अगर आप पंद्रह क्वेश्चन कर रहे हो तो इसका मतलब एक क्वेश्चन दो नंबर का होगा, तो ये सर कितने नंबर का हो गया? मैथ आप बोलोगे भैया तीस नंबर का हो जाएगा। ऐसे ही बात करूं मैं जीके जीएस की, तो जीके जीएस थोड़ा सा ऐसा पोर्शन होता है बच्चों का कम तैयार होता है, आप कितना भी पढ़ लो लेकिन फिर भी बहुत सारे पॉइंट ऐसे होते हैं जो बच्चे को याद नहीं आते आखिरी समय में। तो ये कितना है, लगभग पच्चीस पंद्रह क्वेश्चन के आसपास ही इसको कर पा रहे हैं। और अगर पंद्रह क्वेश्चन कर पा रहे हैं तो ये भी सर कितने नंबर का हो गया, तीस नंबर का। आप सभी को पता है कि आपका जो पेपर था टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन थे हंड्रेड, जो थे आपके दो सौ मार्क्स के। अगर इसमें से आप कैलकुलेट करोगे तो बेटा छह और चार दस की जीरो कैरी एक, चार चार आठ, आठ तीन ग्यारह, तीन चौदह, ये लगभग एक सौ चालीस के आसपास आपका आ रहा है। अगर ये एक सौ चालीस के आसपास आ रहा है सर दो सौ में से, तो ये सीधा सीधा सत्तर परसेंट आपका हो गया। मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड परसेंट करोगे तो आप बोलोगे सर एवरेज अटेम्प्ट जो है सत्तर परसेंट का है। अगर आपको पता होगा कि हमने और सोनू सर ने आपको बताया था कि जो आपका एवरेज अटेम्प्ट होगा वो लगभग सत्तर से अस्सी परसेंट का ही होगा, वही वही सेम चीज, वही की वही सेम चीज, बिल्कुल सेम चीज एकदम डिक्टो आपके सामने है।
बिल्कुल, हाँ, कुछ कुछ बच्चों ने पूछा था कि क्या नंबर हो सकता था, हमने बोला था कि 130 से 140 नंबर जो है वो कहीं ना कहीं बच्चों का वो जाएगा।
ये रहा आपका एवरेज अटेम्प्ट। अब जिनका थोड़ा सा कम रहा होगा उनका कम जाएगा, जिनका अच्छी तैयारी है उनका अच्छा जाएगा।
बिल्कुल सर,
लेकिन
मतलब कहीं ना कहीं अगर हम बात करें तो मतलब मैक्सिमम नंबर ऑफ स्टूडेंट ने कहीं ना कहीं 60 से 70 सवाल जो है वो मैक्सिमम अटेम्प्ट बच्चों ने किया है, है ना, 100 सवाल में, 100 में, 100 में जो, हाँ, ज्यादा से ज्यादा जो विद्यार्थी हैं वो 60 से लेकर 70 के बीच में कहीं ना कहीं जो है अटेम्प्ट बच्चों का रह रहा है यहाँ पर।
जी बिल्कुल हंड्रेड में से सत्तर के अटेम्प्ट किया है, बिल्कुल बात सही है। और मुझे लग रहा है सर आने वाले समय में जिन जिन बच्चों का पेपर है, हमको ज्यादातर वही बच्चे देख रहे हैं जिनका पेपर आने वाला है, क्योंकि जिसका हो गया तो उसको तो टेंशन होती नहीं है, वो तो हो गया फ्री।
बिल्कुल सर, बिल्कुल।
तो आप भी याद रखना, आपको अस्सी या नब्बे परसेंट तक बोल पहुंचने की जरूरत नहीं है, नेगेटिव मत मानना।
चलिए, नजारा खान सर मेरा एग्जाम अच्छा नहीं हुआ, कोई बात नहीं बेटा, आपने कितना अटेम्प्ट किया है?
सिर्फ
नजारा खान आपने कितना अटेम्प्ट किया है? एक्यूरेसी, हाँ एक्यूरेसी भी वहां पर मैटर करता है, है ना, बच्चे कितने एक्यूरेसी मेंटेन कर रहे हैं वो भी मैटर करता है। अगर 60 से 70 वो मैक्सिमम नंबर ऑफ स्टूडेंट ने अगर अटेम्प्ट किया है, है ना, तो एक्यूरेसी बिल्कुल यहाँ पर मैटर करेगा। लेकिन यहाँ पर जो बच्चे का एक्यूरेसी रहा है वो 85 से 90 परसेंट, eighty five to ninety five percent जो है 90% एक्यूरेसी बच्चे बता रहे हैं कितना किए हैं। लेकिन कभी-कभी ये डाटा क्या होता है कि बच्चे गलत भी बोलते हैं, तो उस पर अभी हम नहीं चलेंगे। एक बार जब हमारा कुछ दिन एग्जाम हमारा हो जाएगा तो उसके बाद एक एग्जैक्ट एनालिसिस पे पहुंचेंगे। लेकिन आज अगर हम दो शिफ्ट की बात करें तो ये कहीं ना कहीं अभी तक का दो शिफ्ट में जो बच्चे ने अटेम्प्ट किया है, है ना, 60 65 70 क्वेश्चन जो है वो कहीं ना कहीं ज्यादा से ज्यादा बच्चों ने अटेम्प्ट किया है।
चलिए यूपीएससी एस्पिरेंट सर मेरा लास्ट शिफ्ट में है आज, वेरी नर्वस। बेटा निखिल, निखिल बेटा नर्वस मत हो, नर्वस मत हो, नर्वस होने की इतना बिल्कुल कोई फायदा नहीं है, नुकसान है, नुकसान है,
इससे नर्वस होने से कुछ फायदा होगा बेटा, एक बात बताना, आप भी नर्वस हो, हम भी नर्वस होते हैं, कुछ फायदा होगा? बिंदास होके जाओ, जो होगा देखा जाएगा।
बिल्कुल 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 बिल्कुल।
आपने पढ़ा है ना ईमानदारी के साथ, फिर किस बात का डरना है यार, आराम।
चलिए अब मेरा छह को है, छह दिसंबर को पेपर है, प्रमोद सोनकर का छह दिसंबर को है। बेस्ट ऑफ लक बेटा, best of luck. Mohit Kala sir GK में अठारह क्वेश्चन इजी थे out of twenty five, very good very good. चलिए सेफ स्कोर कितना बताया सर आपने, मैं अभी अभी आया हूं। सेफ स्कोर मैंने बोला है 130 से 140, 130 टू 140। अभी तक जितने बच्चों ने अटेम्प्ट किया है, अभी तक जितने बच्चों ने अटेम्प्ट किया है उसके हिसाब से, है ना, दो शिफ्ट के हिसाब से जो बच्चों का एक अटेम्प्ट हुआ है वो कहीं ना कहीं 60 से लेकर 70 क्वेश्चन के आसपास रहा है। एक रेंज जो है वो वेरी किया है, उसके अकॉर्डिंग अगर देखेंगे बेटा तो 130 से लेकर 140 नंबर के आसपास बच्चों ने यहाँ पर अटेम्प्ट किया है।
मोहित एक बच्चा है, बोल रहा है कि मैथ के सर सारा का सारा प्रीवियस ईयर आया है और मैंने आपको पिछले एक महीने से लगातार प्रीवियस ईयर ही करा रहा हूँ, सारे के सारे क्वेश्चन वही आए हैं जो आपके प्रीवियस ईयर के आए हुए हैं।
बिल्कुल बिल्कुल
मैथ तो कहीं से ले ही नहीं सकता, मैथ का तो 90% वही रिपीट होता है, पिछले 10-20 साल के पेपर कट जाओ, उससे बाहर कुछ आएगा ही नहीं।
<clears throat> बिल्कुल बिल्कुल। चार से पांच सवाल आए हैं सिटिंग अरेंजमेंट से, चार से पांच सवाल।
और बताइए फटाक से कमेंट, अगर किसी बच्चे को लगता है कि भैया ये को विजय सर
आपका एटीट्यूड मुझे अच्छा लगा।
एटीट्यूड मुझे अच्छा लगा, अंकित यादव, चलिए थैंक यू सो मच भाई, थैंक यू सो मच, आप लोगों का प्यार ही है। चलो
नहीं नहीं देखिए ऐसा कुछ नहीं है। वेनम गेमिंग आप कह रहे हैं कि सर क्या बाद की शिफ्ट मुश्किल होती है, ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। ऐसा कुछ नहीं है कि शिफ्ट वाइज जो है शिफ्ट बढ़ता जाएगा और पेपर टफ होता जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। कभी कभी किस, किसी शिफ्ट में क्या होता है कि पेपर थोड़ा सा मतलब कोई कोई क्वेश्चन यहाँ पर मॉडरेट पूछा जाता है, है ना, वो होता है, लेकिन पेपर टफ होता है ये ऐसा नहीं है। सर मेरा एग्जाम तीन दिसंबर को है, यूपीएससी एस्पिरेंट पहली बार देने जा रहा हूं सर, प्लीज कुछ गाइड करो।
सर इस एनालिसिस में ना हमारा थोड़ा सा घाटा हो जाता है, स्पेशली मैथ वाले टीचर का, क्योंकि बच्चों को क्वेश्चन तो याद रहते नहीं, मैथ और रीजनिंग दोनों एक ही है।
<laughs>
अब वो क्या बोलते हैं, सिटिंग अरेंजमेंट से चार क्वेश्चन आए हैं, हम यहाँ बोर्ड पे लिख देते हैं चार क्वेश्चन। अब सामने वाले बच्चे को होता है भैया क्वेश्चन भी बताओ, अब क्वेश्चन तो हमारे पास नहीं है तो आपसे क्या बताएं कुछ उसमें फिर पता है क्या, इंसान मेमोरी बेस्ड कर देता है, ये दस परसेंट बढ़ा, ये बढ़ा, वो बढ़ा, वो बढ़ा।
बिल्कुल। सचिन, सचिन बेटा जो आपकी आईडी होगी उसकी जेरॉक्स ले जानी है, ठीक है, बिल्कुल ले जाना है।
रिजल्ट रिजल्ट कब तक आएगा बेटा? अभी तो तेरे तेरे
अभी बेटा तेरा तो एग्जाम <laughs>
अभी पेपर दे लो पहले।
<laughs> बाकी का जितना भी एक्सपेक्टेड कट ऑफ है उसकी वीडियो हम बनाएंगे आपको।
हाँ बनाएंगे बनाएंगे
और शाम में तीनों चारों जो शिफ्ट है, चाहे वो मैथ के क्वेश्चन है, चाहे रीजनिंग के क्वेश्चन है, चाहे जीके जीएस के हैं, चाहे इंग्लिश के हैं, उसकी एक कंपाइलेशन करेंगे और उसकी एक वीडियो आपको प्रॉपर तरीके से एक एक क्वेश्चन आपको शाम को पांच बजे, कितने बजे?
बिल्कुल, शाम को
पांच बजे याद रखना।
पूरा दिन का निचोड़, पूरा दिन का निचोड़ मिलेगा शाम को पांच बजे कि सारे शिफ्ट में क्या हुआ है, क्या क्वेश्चंस पूछे गए, क्या लेवल रहा है ना, अगले दिन के लिए आपको किस तरीके से प्रिपेयर रहना है, सारी चीजें शाम को पांच बजे सभी लोग ज्वाइन करना है, ठीक है। चलिए यहाँ पर मैं मोहित भाई प्रीवियस ईयर कौन से सवाल आए हैं सर, हम तो अच्छे अभी से ही तैयारी कर रहे हैं, अभी हम बीए पार्ट वन में हैं।
चल
प्रियांशु कुमार बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया, बिल्कुल।
बीए खत्म होते ही एग्जाम क्लियर करना है। चलिए सर एग्जाम इजी है इसलिए दुख हो रहा है, अब सब अच्छा परफॉर्म करेंगे।
बच्चा बोला सर
कोई बात नहीं बेटा, देखो किसी शिफ्ट में थोड़ा सा पेपर टफ होगा जाएगा तो फिर नॉर्मलाइजेशन भी एक हमारे लिए है, जब वो होगा तो सबके लिए बराबर हो जाएगा, ठीक है, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है।
टेंशन मत लो, घबराने की क्या जरूरत है यार, वैसे भी क्यों परेशान होते हो, जो होता है अच्छे के लिए होता है। एक बात याद रखना, जो भी होता है ना वो अच्छे के लिए ही होता है।
बिल्कुल।
आप पुरानी हिस्ट्री उठा के देख लो, जो भी आपके साथ हुआ होगा हमेशा, अब ये मत बोलना चोट लग गई तो इसमें क्या अच्छा हुआ।
यहाँ पर how many month of current affairs is must, बेटा 2021 से सवाल आए हैं, 2022 से भी सवाल आए हैं, ठीक है, दो
एटलीस्ट यू, you
एक साल का, एक साल का, एक साल,
एक साल, एक साल का,
at, at least you have to prepare for 1 years.
एक
It is better if you can do more than that, but at least try to, uh,
नव, पिछले
बिल्कुल
complete for the 1 year.
नवंबर से अभी तक के नवंबर तक का आपको देख के जाना है।
ठीक है, मैथ इज इक्वल टू मजाक सदानंद।
एक साल का तो बेटा आएगा, ठीक है।
चलो बेटा कोशिश कर, हमने मैथ में हार्ड हार्ड किया है, सब हलवा आ रहा है।
चलिए ठीक है, अच्छी बात है, आपकी तैयारी अच्छी है ना, हाँ बिल्कुल
अंशुल चलो हलवा है, आपकी तैयारी अच्छी है, तैयारी अच्छी है,
स्वाद लीजिए, स्वाद हलवा आ रहा है तो।
ये तो अच्छा है।
हम्म,
और बताओ बेटा, और किसी का कोई क्वेश्चन हो तो फटाक से बता दो। सर 1 जनवरी को अक्टूबर तक के करंट अफेयर का कर लूं, आ जाएगा क्या? एक साल का कर लो बेटा, उतना ही काफी है।
एक साल।
ठीक है, इस, इसमें भी कवर हो जाएगा, लेकिन मैं कहूंगा कि जाके ssc बोल्ट से पढ़ना, ssc बोल्ट जो मैगजीन है करंट अफेयर्स का उससे जाके पढ़ना, ठीक है।
ऐसा
पिछले 8 महीने 12 महीने कम से कम कवर कर लो, एक बार, एक बार रिवाइज कर जाओ सारे ssc बोल्ट मैगजीन से। आपको एप्लीकेशन पे और वेबसाइट पे जाओगे तो वहां पर अवेलेबल कराया गया है, है ना, मिल जाएगा आपको पीडीएफ।
ठीक है, चलिए और बताओ बेटा सारे। चलिए सर एक बार जीके के बताओ आप जी।
एक बार सर बच्चे पूछ रहे हैं, अभी एक कमेंट आया था ऊपर कि एक बार इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक बता दीजिए कहाँ कहाँ से एक बार रिवाइज करना है, ताकि हम अच्छे सवाल कर पाए एक बार।
हम्म, हम्म, हम्म। ओके, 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 ओके।
मेन मेजर जो हमारा चंक है जहां से क्वेश्चन पूछा जा रहा है, सब्जेक्ट वाइज सर बस।
अ, देखिए हिस्ट्री में मॉडर्न, अ, पॉइंट को आप ज़्यादा कवर कीजिए, मॉडर्न हिस्ट्री को ज़्यादा कवर कीजिए, इंडियन स्ट्रगल जितने भी Indian freedom struggle, modern history को, इसमें फ्रीडम स्ट्रगल को देखिए, ज़्यादा से ज़्यादा फ्रीडम स्ट्रगल को देखिए, फ्रीडम स्ट्रगल को देखिए। अगर हम बात करते हैं इसी में आप एक और ऐड कर लो 1857 के रिवॉल्ट को भी एक बार ऊपर ऊपर से देख लो कि कौन कौन से इसमें मुख्य भूमिका निभाए हैं। इसके बाद अगर हिस्ट्री में हम बात करते हैं मुगल एरा को, किसको? मुगल एरा को, किसको? मुगल एरा को। प्यारे बच्चों इसको जल्दी से देख लीजिए, मुगल एरा को देख लीजिए, मुगल एरा से क्वेश्चन पूछ रहा है। और थोड़ा सा हड़प्पा साइट्स को देख लीजिएगा, इंडियन, इंडस वैली सिविलाइजेशन को देख लीजिएगा, इंडस वैली सिविलाइजेशन को देख लीजिएगा प्यारे बच्चों। इसमें जितने भी इंपॉर्टेंट इतना आपके प्लेसेस हैं उसको देख लीजिएगा। हिस्ट्री में प्रियोरिटी आपको देना है मॉडर्न हिस्ट्री को। मॉडर्न हिस्ट्री में किसको देना है? फ्रीडम स्ट्रगल को देना है और 1857 को। फ्रीडम स्ट्रगल में प्यारे बच्चों महात्मा गांधी से उठाइए और महात्मा गांधी से 1950 आप मतलब आप देखिए 1915 से 1947 तक का एक बार देख लीजिए।
बिल्कुल।
इसके अलावा 1857 का रिवॉल्ट देख लीजिए और साथ ही साथ प्यारे बच्चों धर्म सुधार आंदोलन किसके द्वारा क्या किया गया है उसको एक बार जरूर देख के जाएं ऊपर से ऊपर। जैसे कि ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की, आर्य समाज की स्थापना किसने की, कुछ भी पूछ सकता है एग्जाम में। अभी सुबह वाले शिफ्ट में आपका ब्रह्म समाज पूछ दिया था प्यारे बच्चों, जो कि राजा राममोहन राय थे, तो उसको भी एक बार देख लीजिएगा।
और किसी ना किसी चीज में सर आर्य समाज भी पूछेगा, बिल्कुल पूछेगा,
और किसी ना किसी शिफ्ट में अगर ब्रह्म समाज पूछा है तो प्यारे बच्चों आर्य समाज पूछेगा, याद रखिएगा।
बिल्कुल।
ये हो सकता है कि अभी वाले शिफ्ट में पूछ दे, तो आप लोग एक बार धर्म सुधार आंदोलन का ऊपर ऊपर से देख लीजिए कि किसके संस्थापक कौन है, ये भी आपके इंपॉर्टेंट है। अगर हम बात करते हैं प्यारे बच्चों, इसके बाद अगर हम बात करते हैं, इसके बाद बात करते हैं पॉलिटी के बारे में। पॉलिटी से अगर हम बात करें तो पॉलिटी से प्यारे सबसे प्यारे बच्चों जितने भी आर्टिकल्स हैं, इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स कौन से आपके, मतलब फंडामेंटल राइट्स आप देख लो इसमें। उसके बाद आप देख लो जितने भी इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स है, इसके अलावा इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स देख लो, इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स देख लो, जैसे कि प्रेसिडेंट की नियुक्ति किस आर्टिकल्स में की गई है, वाइस प्रेसिडेंट की नियुक्ति किस आर्टिकल में की गई है, हमारे सीजेआई जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हैं, इनसे रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स है, सुप्रीम कोर्ट को देख लो, हाई कोर्ट को देख लो, यानी कि इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स को देख लो। साथ ही साथ अगर हम प्यारे बच्चों बोलेंगे तो आप इसमें प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट को एग्जीक्यूटिव बॉडी जो है, इसके अलावा जो आपका गवर्नर हो गया, इसके अलावा आपका सुप्रीम कोर्ट हो गया, हाई कोर्ट हो गया, इसको आप पढ़ लीजिए। और साथ साथ अमेंडमेंट देख लीजिए, एक बार अमेंडमेंट देख लीजिए प्यारे बच्चों, अमेंडमेंट देख लीजिए उसके।
और parts of constitution, parts of parts,
और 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 इसके बाद अगर बात करते हैं कि कहां से कॉन्स्टिट्यूशन कौन सा पार्ट लिया गया है, शेड्यूल पार्ट्स एक बार देख लीजिए, और साथ साथ कहां कहां से बोरो किया गया है कॉन्स्टिट्यूशन को, इतना करके जाइए आपका पॉलिटी से क्वेश्चन छूटेगा नहीं।
बिल्कुल।
इस इतना करके जाइएगा पॉलिटी से क्वेश्चन नहीं छूटेगा प्यारे बच्चों। इसके अलावा अगर हम जीएस ज्योग्राफी की बात करते हैं तो एक बार आप लोग जितने भी ज्योग्राफी में, वर्ल्ड ज्योग्राफी में आप देख लीजिए, जितने भी हमारे स्टार्स हैं, प्लैनेट्स हैं, उनको देख लीजिए। साथ ही साथ जितने भी हमारे पर्वत हैं, पठार हैं, नदियां हैं, झीलें हैं, उनको एक बार देख लीजिए। और अगर हम इंडियन ज्योग्राफी में बात करते हैं तो हमारे इंडियन ज्योग्राफी में रिवर सिस्टम को एक बार देख लीजिए। ये सब आपके इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो आपको,
और मेजर अगर यहाँ पर एक गेस वर्क की बात करें सर, जैसे कि सीपीओ में देखा देखा गया था कि ज्योग्राफी में आपके रिवर और डैम से सवाल पूछे गए, रिवर और ट्रिब्यूटरी से पूछे गए,
हाँ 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 रिवर और डैम, वही मैं बता रहा हूँ। हाँ हाँ, रिवर और ट्रिब्यूटरी से। रिवर वाला आप मेरा सेशन देख लीजिए, पूरे भारत की नदियों को मैंने कंप्लीट कराया है प्यारे बच्चों। मैराथन जो चल रहा था, हम मैराथन में आ, हमने पूरे नदियों को पढ़ाया है, यानी कि आप देख सकते हो कि हमने सिंधु नदी से लेके प्रायद्वीपीय नदी की एक एक नदी तक हमने कराया, तो इससे ज्यादा नहीं जाएगा। उसके साथ साथ मैंने उसमें यह भी मेंशन किया था कि कौन सी नदी पे कौन सा डैम बना है, क्योंकि क्वेश्चन का पैटर्न उसी तरह पूछा जा रहा है।
बिल्कुल।
तो हमने सारा चीज कवर किया है प्यारे बच्चों, आप लोगों को कोई भी चिंता करने की बात नहीं है।
इसके अलावा अगर हम बात बात करते हैं करंट अफेयर्स का, तो एक साल का चुपचाप से करंट अफेयर्स देख लो, कोई दिक्कत नहीं है, ऊपर ऊपर देख लो।
और सर कहाँ से, कहाँ से सर?
और उसमें जो सबसे ज्यादा देखना है प्यारे बच्चों, तो स्पोर्ट्स को सबसे ज्यादा टच करो, ऑथर्स, बुक्स एंड ऑथर्स को इसको टच करो। इसके अलावा बात करते हैं जितने भी इवेंट्स अभी चल रहे हैं, जैसे जी ट्वेंटी समिट्स चल रहे हैं, चाहे जितने भी कोई समिट्स चल रहे हैं, एक्सरसाइजेज जो चल रही है, जो नई नई नियुक्तियां हुई हैं, और जितने भी गेम्स जहां भी हो रहे हैं, स्पोर्ट्स वगैरह जहां भी हो रहे हैं, उससे मस्ट है क्वेश्चन पूछेगा ही पूछेगा।
बिल्कुल बिल्कुल सर, कहाँ से पढ़ेंगे बच्चे, कहाँ से पढ़ेंगे?
और, और पढ़ने के लिए प्यारे बच्चों, अगर आपको बाइलिंगुअल देखना है तो टॉप हंड्रेड क्वेश्चन मैंने कराया है, अभी टॉप हंड्रेड क्वेश्चन सुब्रत सर के का वीडियो आपका डला हुआ है, वो देख लीजिए। इसके अलावा आप SSC बोल्ट, हॉलीवुड का SSC बोल्ट है, उसको पढ़ लीजिए। उसके अलावा कुछ नहीं पढ़ने का जरूरत है, कुछ नहीं पढ़ने का जरूरत है, उसको करके जाइए, सारा पेपर आपका बहुत अच्छा जाएगा, बहुत अच्छा जाएगा, क्वालिफाइंग नहीं, आप पास कर जाओगे।
बिल्कुल
विजय सर कुछ बात करना चाहेंगे आप लोगों से?
सर मैथ के दो क्वेश्चन है, मैं बच्चों को बताना चाह रहा हूँ। एक सिंपल इंटरेस्ट से है, दूसरा ज्योमेट्री से बच्चों के आए हुए हैं, तो एक बार देखने की कोशिश करेंगे तो फटाक से आ जाइए। अब जोश कैसे ठंडा पड़ रहा है भाई, जोश कैसे ठंडा पड़ रहा है, सब लोग जाते जा रहे हो है।
बिल्कुल, एक बार शेयर करेंगे।
अभी रुक जाओ, एक बार रुक जाओ भाई, इधर ध्यान दो सारे बच्चे। क्वेश्चन है भैया सिंपल इंटरेस्ट से आया हुआ क्वेश्चन है, साधारण ब्याज से कितने क्वेश्चन बने हैं। अगर मैं एसआईसीआई की बात करूं तो तीन से चार क्वेश्चन आपके एसआईसीआई से बने हैं। एक क्वेश्चन सिंपल इंटरेस्ट का आया हुआ है, क्या पूछ रहा है भैया, इसका रेट दे रखा है पच्चीस परसेंट पर एनम का कोई रेट ऑफ इंटरेस्ट है, टाइम दे रखा है आपका सिक्स ईयर, छह साल आपका समय है, और आपसे क्या पूछ रहा है कि भैया एसआई माइनस प्रिंसिपल जो रहा होगा वो आपका तीन सौ साठ है, तो पूछ रहा है कि भैया प्रिंसिपल की वैल्यू क्या रही होगी ये बता दो। इतना आसान सा क्वेश्चन क्या आप नहीं बता सकते थे? मुझे एक बात बताना, अगर मैं प्रिंसिपल सौ मान लूं, समझना,
दोनों एक साथ नहीं होगा ना?
चले, अगर मैं प्रिंसिपल सौ मान लूं तो इसमें होगा क्या? <laughs> इसमें होगा क्या, पच्चीस छिक्का डेढ़ सौ, डेढ़ सौ आपका इंटरेस्ट बनेगा। अब डेढ़ सौ में से मैंने प्रिंसिपल को माइनस किया, कितना आ गया, तीन सौ साठ आ गया। अगर प्रिंसिपल डेढ़ सौ में से, एक मिनट, प्रिंसिपल मैंने कितना माना था, तो आप बोलोगे भैया प्रिंसिपल तो मैंने सौ माना था, डेढ़ सौ में से सौ को माइनस किया भैया तीन सौ साठ, <laughs> तीन सौ साठ, पचास परसेंट की वैल्यू कितनी आ जाएगी आपका, तीन सौ साठ। यही है। आपसे पूछा क्या है भैया सौ परसेंट की वैल्यू बता दो, तो सौ परसेंट के लिए बेटा यहाँ दो से मल्टीप्लाई करो, तो यहाँ भी दो से मल्टीप्लाई कर लो, सात सौ बीस। ज्योमेट्री का एक क्वेश्चन था कि ये आपका सर्किल है और ये आपका भैया क्या है, कोई रेडियस दी हुई है और ये आपका पॉइंट है पी। पूछ रहा है कि भैया यहाँ से ये कुछ एक डिस्टेंस दी हुई है कि भैया ये छब्बीस डिग्री आपका डिस्टेंस है, ये आपका दस है, तो इसकी वैल्यू बता दीजिए क्या रही होगी। मुझे एक बात बताना, एक ट्रिपलेट होता है कौन सा, पांच बार है तेरह, भैया एक ट्रिपलेट होता है पांच बारह तेरह, कैसे? पांच पंजे पच्चीस, बारह का एक सौ चौवालीस, दोनों को जोड़ूंगा 169। कुछ समझ में आ रहा है? जब पांच बारह तेरह का एक ट्रिपलेट होता है, तेरह में दो की मल्टीप्लाई किया भैया छब्बीस, बारह में दो की मल्टीप्लाई किया चौबीस और पांच में दो की मल्टीप्लाई कर दिया दस। गौर से देखना सर, दस है हाँ जी, छब्बीस है हाँ जी, तो ये क्या आ गया भैया चौबीस। चौबीस पे टिक लगा दो, आगे बढ़ जाओ। आप ही लोगों ने बताया कि भैया इस टाइप के क्वेश्चन है, तो दो क्वेश्चन मुझे मिले थे। प्लेइंग इट माई वे पूछी थी सचिन
सचिन तेंदुलकर, सचिन
बिल्कुल सचिन तेंदुलकर,
सचिन तेंदुलकर बता दिया।
तेंदुलकर,
ये लीजिए सर,
बिल्कुल। तो आई थिंक आप लोग को एक बहुत ही एग्जैक्ट एनालिसिस दिया गया है, शिफ्ट वन का भी शिफ्ट टू का भी, है ना। तो बहुत सारी चीजें आप लोग के समझ में आ गई होगी बेटा, क्या करना है नहीं करना है आगे के लिए, है ना। तो फिर हम आगे आगे मुलाकात करेंगे अब हम शिफ्ट थ्री में, है ना, कि उसके बाद क्या पेपर रहा है वो सारी चीजें बताएंगे। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि हम कोशिश कर रहे हैं कि जितना एग्जैक्ट आप लोग को बता पाए, है ना।
तीन पंद्रह पे सभी बच्चों को आना है बेटा, तीन बज के पंद्रह मिनट पे सभी बच्चों को आना है, याद रख।
बिल्कुल पंद्रह मिनट पे, हाँ, कैपिटल ऑफ नॉर्वे पूछा गया था, बिल्कुल पूछा गया था।
ओस्लो, ओस्लो, ओस्लो।
ठीक है बेटा, तो ये ये सेशन को हम यहीं पे समाप्त करेंगे और मिलेंगे हम तीन बज के पंद्रह मिनट पे तीसरे सेशन में, ठीक है। चलिए,
मैथ में अर्थमेटिक ज्यादा है, एडवांस बेटा एडवांस से आपके सात से आठ क्वेश्चन बन रहे हैं, ज्यादा ही बन रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल सर,
पंद्रह क्वेश्चन आपके अर्थमेटिक से हैं तो दस क्वेश्चन के आसपास आपके एडवांस से बन रहे हैं।
एडवांस, हाँ बिल
अच्छा, इस बार पोर्शन थोड़ा सा बड़ा है, नॉर्मली इतना नहीं आया करता था, लेकिन इस बार थोड़ा सा बड़ा है।
बिल्कुल सर,
और बताओ किसी बच्चे को और कुछ पूछना हो तो बेटा फटाक से। ये सारी चीजें हमने आपको कई बार बता दी हैं सर, कई बार। देखिए बेटा, अब आपसे सबसे पहला क्वेश्चन है कि भैया कट ऑफ बता दो। एक बार मैं आपको कट ऑफ बता दे रहा हूं बेटा। रीजनिंग की जो कट ऑफ है लगभग बच्चे जो एवरेज बच्चे का आई है, एवरेज अटेम्प्ट क्या है, मान लो आप पढ़ने में एवरेज हो ना, बहुत अच्छे हो ना बहुत बुरे हो, तो कितना करके आए हो। रीजनिंग में 22 क्वेश्चन के आसपास करके आ रहे हैं, जो आपके 44, एक क्वेश्चन आपका दो नंबर में है, 22 क्वेश्चन आपके 44 के हो गए। साथ ही साथ मैं अगर इंग्लिश की बात करूं तो 18 क्वेश्चन आपके 36 नंबर के हैं, आ, मतलब एक क्वेश्चन दो का होगा तो 18 के आसपास क्वेश्चन है। एंटोनिम सिनोनिम थोड़े से टफ आ रहे हैं, बच्चे उसको स्किप कर रहे हैं, कोई बात नहीं, 18 भी बहुत अच्छे होते हैं, कोई रेस्पेक्टेड स्कोर है, ये कोई बुरा नहीं है। मैथ की अगर मैं बात करूं 15 क्वेश्चन, अब ये मैंने 15 क्यों लिए हैं, 15 भैया सिर्फ इसीलिए लिए हैं कि इसमें जो ज्यादा वाला पोर्शन है ना वो ज्योमेट्री का है, वो एडवांस मैथ का है, और एडवांस मैथ वाले बच्चे क्या करते हैं कि प्रॉपर तरीके से उसको नहीं कर पाते, उससे बचते हैं, एडवांस से बच्चे भागते हैं। हालांकि आपने हाई स्कूल में ये कंपटीशन का पूरा मैथ वही है जो आपने हाई स्कूल में पढ़ा होगा, हाई स्कूल और नाइन्थ में जो पढ़ते हो ना वही होता है, उससे बाहर कुछ नहीं आता, बच्चों वाला खेल है, लेकिन आराम से आपके दिमाग में बैठना चाहिए। तो ये कितने 15 क्वेश्चन के करीब हैं और ये कितने हैं आपके 30 नंबर के आसपास बैठ रहे हैं। जीके जीएस में भी बेटा बाहर से पूछा जा रहा है, टेम्पल से पूछा जा रहा है, रिवर से पूछा जा रहा है, ये सारी चीजें हैं। तो ये भी कितने हैं, 15 क्वेश्चन आपके 30 नंबर के।
अगर मैं इस सबको जोड़ता हूं तो बेटा ये जो आ रहा है स्कोर आपका 140 आ रहा है। 140 कितने में से? तो आप बोलोगे भैया 140 आ रहा है आपका 200 नंबर में से। अगर मैं इसका परसेंटेज निकालता हूं, प्रतिशत निकालता हूं, तो बेटा ये कितना परसेंट बैठ रहा है? 70% के आसपास। तो कहीं ना कहीं एक रेस्पेक्टेड स्कोर है। हमने पहले भी बताया था कि जो एवरेज वो जाएगा वो 70 से 80% के बीच जाएगा, बिल्कुल सेम वही आ रहा है। जब आप हमने सीपीओ में भी बताया था, सीपीओ में भी आपका लगभग वही गया था। तो सीपीओ और इसकी प्री की मैं बात करूं तो सेम ही होता है, क्योंकि सेम ही बच्चे देते हैं। जो सीपीओ देता है 90% बच्चे वो सीजीएल भी देते हैं। आपका बहुत ज्यादा नहीं जाएगा, घबराने की जरूरत नहीं है। इस बार आपकी सत्ताईस हजार प्लस वैकेंसी है, एक वैकेंसी आपको चाहिए, वो वैकेंसी आपकी सेफ होगी। इसके बाद मैं चाहूंगा आप अपने सुब्रत सर आए और सर एक बार जीके वाला पोर्शन और डिस्कस कर दें। बच्चे जीके जीएस में काफी बच्चे परेशान रहते हैं कि किस तरह के क्वेश्चन आ रहे हैं।
देखो प्यारे बच्चों, देखो देखो अगर हम लोग जीएस जीके की बात कर रहे हैं, अभी हम शुरू हम लोग लगातार यही बात कर रहे हैं कि अगर हम लोग हिस्ट्री को टच कर रहे हैं तो मॉडर्न हिस्ट्री पे आइए। मॉडर्न हिस्ट्री से ज़्यादा क्वेश्चन पूछ रहा है। इसके अलावा अगर हम मॉडर्न हिस्ट्री में बात कर रहे हैं प्यारे बच्चों, तो जितने भी इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल हैं, महात्मा गांधी का आप 1915 से 1947 तक को देख लो। इसके अलावा प्यारे बच्चों थोड़ा सा 1857 का रिवॉल्ट जरूर देख लीजिए। इसके अलावा जितने भी धर्म सुधार आंदोलन है, जैसे ब्रह्म समाज हो गया, आर्य समाज हो गया, इससे जितने भी रिलेटेड जैसे और भी धर्म धर्म सुधार आंदोलन है उसको देख लीजिए। कुछ आ, आ, उसके सबसे इंपॉर्टेंट अगर हम बात करते हैं मॉडर्न के बाद, तो आप आ जाइए मिडाइवल पे। मिडाइवल पे आप मुगल एरा को जरूर पढ़ के जाएं। Mughal era is most important. इसके अलावा मुगल के बाद अगर हम बात करते हैं तो आप दिल्ली सल्तनत को भी अच्छे से पढ़ लें। दिल्ली सल्तनत से भी क्वेश्चन पूछ सकता है। अभी आप देखेंगे कि फर्स्ट शिफ्ट में, फर्स्ट शिफ्ट में मुगल एरा से ज्यादा पूछा था। इसके बाद बात करते हैं तो Harappa Indus Indus valley civilisation को, Indus valley Indus valley civilisation को देख लीजिए, ठीक है। पेन कहाँ गया सर? तो बताइए, ये वाला बताइए तो था, ठीक है। तो आप देख सकते हैं इसमें हमने आपको बताया है। अगर हम बात करते हैं पॉलिटी के बारे में प्यारे बच्चों, तो फंडामेंटल राइट्स को जरूर पढ़ लीजिए। फंडामेंटल राइट्स के बाद जितने भी इंपॉर्टेंट आपके आर्टिकल हैं, जितने भी इंपॉर्टेंट आर्टिकल हैं, जैसे प्रेसिडेंट हो गए, प्रेसिडेंट की नियुक्तियां हो गई, वाइस प्रेसिडेंट हो गया, सुप्रीम कोर्ट हो गया, हाई कोर्ट हो गया, ये सब चीज को पढ़ लीजिए। और जितने भी एग्जीक्यूटिव बॉडी है कि किसकी नियुक्तियां कौन करता है, ये एक बार देख लीजिए। प्रेसिडेंट से रिलेटेड जितने भी अमेंडमेंट है उसको देख लीजिए। बोरोइंग ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, हमारा कॉन्स्टिट्यूशन किन किन कंट्री से लिया गया है उसको देख लीजिए। ये सारे चीजों को देख लीजिए, ये इंपॉर्टेंट है प्यारे बच्चों। इसके साथ साथ अगर आपका फर्स्ट शिफ्ट में नहीं पूछा है तो मुझे ऐसा अनुमान है कि सेकंड शिफ्ट में जरूर पूछेगा। जितने भी एक्ट्स हैं आप देख सकते हो, रेगुलेटिंग एक्ट 1773 से लेके आप आप 1947 तक के एक्ट को पढ़ लीजिए। 1947 तक को अगर नहीं पढ़ रहे हो तो आप थर्टीन 1935 तक के एक्ट को, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 तक जरूर पढ़ के जाइएगा।
वो उससे पूछेगा, मेरा ऐसा अनुमान है। इसके अलावा अगर हम करंट अफेयर्स की बात कर रहे हैं प्यारे बच्चों, तो करंट अफेयर्स में आपको एक साल का करंट अफेयर्स पढ़ लीजिए। और अगर आपको कम समय है, अगर आपके पास समय नहीं है, कल वालों के बच्चों के लिए बोल रहे हैं, तो वो टॉप हंड्रेड क्वेश्चन मैंने कराया है, टॉप हंड्रेड क्वेश्चन कराया है। और साथ ही साथ SSC बोल्ट जो है Olivebaord का, उसको आप लोग देख लीजिए। ज्योग्राफी में अगर हम बात करते हैं प्यारे बच्चों, तो ज्योग्राफी में जितने भी हैं आप देखोगे रिवर सिस्टम, डैम्स वगैरह, इन चीजों को ज्यादा पूछ रहा है। तो हमने मैराथन कराया था, चार चार घंटे का हम लोग का मैराथन था, उसमें हमने इंडियन रिवर सिस्टम को बहुत ही बेहतरीन तरीके से कंप्लीट किया है। साथ ही साथ हमारे पड़ोसी देश जो है उसको भी, इंडियन एंड इट्स नेबर को मैंने कंप्लीट किया, उसको भी आप देख लीजिए। फिर कौन से देश से कौन सा राज्य हमारा भारतीय राज्य है, फिर कौन से देश के साथ कौन सी सीमा तय होती है, एक एक चीज कराया गया है। आप ज्योग्राफी बाय सुब्रत सर आप देख सकते हो यूट्यूब पे। इसके बाद अगर मैं बात करता हूं तो देखिए इसमें कुछ चीजें इंपॉर्टेंट तरीके से सोनू सर आप लोग को और इसमें बताएंगे। सर सोनू सर आइए।
बिल्कुल सर, यहाँ पर एक बार मैं बच्चों को रीजनिंग के बारे में बताना चाहूंगा, है ना। विजय सर ने मैथ बता दिया है, सर ने जीए जीके और करंट अफेयर्स बता दिया है, ठीक है। करंट अफेयर्स के नाम पे कुछ आता भी है? नहीं बेटा, कुछ नहीं आता, हम तो ऐसे ही खड़े हो गए, है ना। <laughs> चलो ठीक है,
नहीं, वो ये पूछ रहा है करंट अफेयर आते भी हैं सर, क्वेश्चन आते
नहीं आते हैं बेटा, आते हैं। SSC बोल्ट मैगजीन से अगर देखोगे तो 10 से 12 सवाल एग्जैक्ट आए हैं, एग्जैक्ट सवाल पूछे गए हैं। चलिए अब यहाँ पर अगर हम बात करें रीजनिंग पेपर की, कि रीजनिंग जो है वो आपका अभी तक जो पेपर हुआ है वो किस तरीके से हुआ है, है ना, क्या क्या पोर्शंस आपके इंपॉर्टेंट बने हैं और कहां कहां से सवाल पूछे गए हैं, एक बार सभी बच्चे ध्यान देंगे, एक बार सभी बच्चे यहाँ पर ध्यान देंगे। चलिए बेटा देखो, अगर हम बात करें यहाँ पर सबसे पहले तो एनालॉजी, ठीक है, यहाँ पे आपके बेटा जो है वो सवाल बने हैं करीबन दो सवाल, दो सवाल आपके बने हैं। उसके बाद अगर हम बात करें odd one out, odd one out या फिर क्लासिफिकेशन बोल लो आप इसको, है ना, क्लासिफिकेशन वाले सवाल जो आते हैं, यानी कि चार ऑप्शंस दिए गए हैं, उनमें से तीन जो है वो समान है किसी ना किसी लॉजिक के बेसिस पे और एक डिफरेंट है, ठीक है। तो उसके ऊपर जो सवाल बने हैं यहाँ भी आपके करीबन दो सवाल आपके बने हैं। उसके बाद सिलोलिज्म, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक, मैंने क्लास में अगर आपने रीजनिंग की क्लास करी थी, है ना, जो डेली रीजनिंग की क्लास हो दस बजे सुबह और सात बजे शाम को डेली हमने क्लास करवाई है, बिल्कुल डेडिकेटेड मॉक टेस्ट करवाया है। उसमें बेटा जितनी भी टॉपिक्स मैं यहाँ पर लिखने जा रहा हूँ, जहां से सवाल पूछे गए हैं, है ना, सारे टॉपिक्स मैंने करवाए हैं और जो बच्चे करके गए हैं उनका कमेंट भी आया है कि सर बिल्कुल जितना आपने करवाया उतना एग्जामिनेशन में आया है और मैं 22 सवाल करके आया हूँ, 22 क्वेश्चंस आउट ऑफ 25, और वो भी 100% एक्यूरेसी के साथ, समझ सकते हो आप इसको, है ना। चलिए आगे देखिए, यहाँ पर, यहाँ पर जो आगे अगर, अगर हम बात करें यहाँ पर तो आपके पास एनालॉजी हो गया, है ना, ऑड वन आउट हो गया, सिलोलिज्म हो गया। उसके बाद अगर बात करें बेटा हम यहाँ पर तो कोडिंग डिकोडिंग, कोडिंग डिकोडिंग, ठीक है, कोडिंग डिकोडिंग के सवाल पूछे गए। उसके बाद अल्फाबेटिकल सीरीज, अल्फाबेटिकल सीरीज के ऊपर सवाल, अल्फाबेटिकल सीरीज के ऊपर सवाल, जो लेटर सीरीज वाले सवाल आपके पूछे जाते हैं ना, लेटर सीरीज वाले सवाल। उसके बाद अगर यहाँ पर सीरीज की बात करोगे, missing number series, missing number series, ठीक है, मिसिंग नंबर सीरीज के ऊपर सवाल आपके पूछे गए हैं, ठीक है। डाइस के ऊपर सवाल आपका एक सवाल वहां से पूछे गए हैं। उसके बाद कोडेड ब्लड रिलेशन, कोडेड, बार बार मैं क्लास में कहता आया हूं बार बार कि बेटा कोडेड फॉर्मेट में सवाल पूछे जाएंगे, बेटा पूछे गए हैं, है ना। उसके बाद सिटिंग अरेंजमेंट, सिटिंग अरेंजमेंट के ऊपर सवाल, है ना, सर्कुलर और एक्सपेक्टेड क्या है, एक लीनियर, लीनियर ये पूछा जाएगा आपको, है ना, आगे आपको पूछा जाएगा पक्का हंड्रेड परसेंट श्योर, है ना, हंड्रेड परसेंट श्योर आपके पास सवाल आएंगे तो आएंगे, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें तो बेटा और एक और आपका मिरर इमेज और वाटर इमेज, अभी तक जो सवाल पूछे गए हैं वो आपके मिरर इमेज से पूछे गए हैं। उसके बाद एक सवाल आपका एम्बेडेड फिगर से था, एक सवाल आपका एम्बेडेड फिगर से भी पूछा गया, एक सवाल आपका एम्बेडेड फिगर से भी पूछा गया, है ना। उसके बाद मैथमेटिकल ऑपरेशन, जो इक्वेशन वाले सवाल थे, मैथमेटिकल ऑपरेशन, मैथमेटिकल ऑपरेशन जो आपके पास इक्वेशन दिया जाता है, इक्वेशन दिया गया, या तो आपको उस इक्वेशन का वैल्यू निकालना होता है या फिर साइन को इंटरचेंज करने के बाद वो इक्वेशन करेक्ट होगा कैसे होगा उसके बारे में सवाल आपको पूछा जाता है। तो ये पूरा का पूरा एक रीजनिंग का पोर्शन है जो कि आपके एग्जामिनेशन में अभी रहा है। और बच्चे जो हैं जो क्लास किए हैं, है ना, उनका कहना है कि सर हमने क्लास करी थी और हमारा जो वहां पर अटेम्प्ट रहा है वो बाईस तेईस पच्चीस में बाईस और तेईस अटेम्प्ट करके बच्चे आए हैं और वो भी सारे के सारे सही सही करके आए, है ना। चलिए, बहुत ही बेहतरीन परफॉर्मेंस रहा है बच्चों का एग्जाम में, बहुत ही बेहतरीन, है ना। एक सवाल, एक सवाल, हाँ, एक सवाल आपका कैलेंडर से आया है, एक सवाल आपका कैलेंडर से आया है, एक सवाल कैलेंडर से आया है, एक डेट दिया गया है, है ना, यानी कि आ, कुछ इक्कीस दिसंबर कुछ दिया गया, इक्कीस दिसंबर 1996 आई थिंक, उस दिन आ, का जो दिन है उस वीक में वो कौन सा दिन है वो पूछा गया है, एक, एक सवाल है वहां से भी। तो ये पूरा निचोड़ है आपका किसका बेटा, रीजनिंग का अभी तक दो शिफ्ट में, बिल्कुल बिल्कुल सही, ठीक है। तो बच्चा अब जो है <clears throat> एक बार विजय सर भी आपको कुछ बताएंगे।
चलिए, तो उम्मीद है सभी बच्चों को बहुत अच्छे से सारी चीजें समझ में आ गई।
बिल्कुल सर,
एक बार फटाक से सर मैथ का पोर्शन और बता दे रहा हूं, फिर इसको सेशन को करते हैं हम खत्म।
बिल्कुल सर, फिर हम थर्ड, थर्ड के लिए अभी हम रुकेंगे जल्दी से,
चलिए देखो, एक बार मैथ का रिवाइज किए देता हूं, एक बार फटाक से आइए।
एक बार रिवाइज कर दीजिए मैथ का।
कहाँ गया मैथ का? आ, मैथ मैथ आएगा। देखो भैया, मैथ की अगर मैं बात करूं तो सीधा सीधा आपको दिखाई दे रहा है ज्योमेट्री से जो क्वेश्चन है, नंबर ऑफ क्वेश्चन आपके कितने बन रहे हैं, तीन से चार बन रहे थे। नंबर सिस्टम से आपका एक से दो क्वेश्चन बन रहा है। प्रॉफिट एंड लॉस से आपके तीन से चार क्वेश्चन बन रहे हैं। साथ ही साथ डीआई आपका आ रहा है, कौन सा बार ग्राफ वाला डीआई है, ये याद करना बेटा, बार ग्राफ वाला डीआई है, बार ग्राफ का डीआई करके जाना अगर आप जाओ तो। ट्रिग्नोमेट्री में एक क्वेश्चन है आपका साइन कॉस वाला जो फॉर्मूला होता है ना, sine A cos B cos A minus sine B, वो वाला, उससे एक क्वेश्चन आया है। मेंसुरेशन से आपके दो से तीन क्वेश्चन बचने हैं और एक बच्चा बोल रहा है कि सर प्रिज्म, प्रिज्म का क्वेश्चन आया है।
प्रिज्म और पिरामिड्स होता है ना, मुझे लगता नहीं कि प्रिज्म का क्वेश्चन आया होगा क्योंकि ये मेंस का टॉपिक है। मेंस में तो इसमें क्वेश्चन बनता है प्रिज्म पिरामिड से, लेकिन अगर बोल रहा है तो गलत तो नहीं बोल रहा होगा। एस आई सी आई से एक क्वेश्चन आपका बना है, दो से तीन क्वेश्चन आपके हैं। एलजबरा से आपके दो से तीन क्वेश्चन बन रहे हैं, तो अच्छा क्राइटेरिया है। साथ ही साथ आपका प्रोबेबिलिटी से भी आया है, मुझे तो लगता नहीं आप ही बच्चे बता रहे हो कि सर इससे भी आया है। डांस से आया है, थर्टी टू आर्टिकल से भी, क्लॉक कैलेंडर से बता दिया पहले ही सर।
हाँ आर्टिकल
सेंथल ट्राइब,
वो प्रेसिडेंट हमारी द्रौपदी मुर्मू के बारे में।
हाँ वो प्रेसिडेंट है हमारी रेस्पेक्टेड प्रेसिडेंट, उनके बारे में मैंने पहले ही बता दिया। साथ ही साथ एक क्वेश्चन आपका बना है बेटा, मीडियन मोड से आपका एक क्वेश्चन आपका बना हुआ है, टाइम एंड वर्क से आया है, टाइम डिस्टेंस से आपका है, मिक्सचर एलिगेशन से आया है, और ये आपका था मैथ वाला पोर्शन। सर मैं एक बार ये और चाहूंगा बच्चों को थोड़ा इंग्लिश के बारे में और बता दीजिए कि इंग्लिश में क्या क्या है, इंग्लिश वाला सेक्शन क्या है।
बिल्कुल, एक बार अगर यहाँ पर ध्यान देंगे आप लोग तो पैसेज आपका एक पूछा गया, उसके साथ साथ एंटोनिम्स और सिनोनिम्स, है ना, एंटोनिम्स और सिनोनिम्स पूछा गया। उसमें कुछ वर्ड भी हमारे पास आए हैं जिसमें कि आपके पूछे गए, जैसे कि हॉस्पिटैलिटी, है ना, इसका एंटोनि इसका एंटोनिम पूछा गया, इसका एंटोनिम पूछा गया। उसके बाद एक वर्ड था हमारा रेबेलियन, रेबेलियन का भी एंटोनिम पूछा गया। ऑस्ट्रोसाइज का आपको सिनोनिम पूछा गया, ठीक है। और उसके बाद आ, कुछ एक और वर्ड था सर हमारे पास, हाँ आ, ये सिंक, सिंक एक और वर्ड था जिसका एंटोनिम पूछा गया। तो ये आपके एंटोनिम्स सिनोनिम्स पूछे गए हैं। साथ ही साथ अगर आप बात करें तो फ्रेजेस, फ्रेजेस है ना, apple, apple pie order, apple pie order एक था फ्रेज आपका पूछा गया था। उसके बाद यहां पर बात करें तो फिलर पूछा गया है, कंप्रीहेंशन, क्लोज टेस्ट, पैसेज, ये पूरा का पूरा आपका इंग्लिश का रहा है, है ना। फ्रेज पूछे गए, फ्रेज, ठीक है। तो इस पर थोड़ा सा आप लोग ध्यान देंगे। बाकी आई होप कि हमने आपको पूरा का पूरा एक बता दिया है।
सर एक चीज और, एक इंफॉर्मेशन और है, शाम में पांच बजे जो पूरे दिन का shift one, shift two, shift three और शिफ्ट फोर, जो चारों शिफ्ट में आए हुए क्वेश्चन हैं, चाहे वो मैथ के हों, चाहे आपके रीजनिंग के हों, चाहे इंग्लिश के हों या करंट अफेयर जीके जीएस आप बोलते हो उसके, चारों का एक कंपाइलेशन करके एक पूरा पूरा का पूरा आपको ऑल इन वन मिलेगा, सिर्फ पूरा का पूरे दिन का निचोड़।
हम्म बिल्कुल सर, बिल्कुल
कब आपको शाम, अगर आपके पास कोई क्वेश्चन हो, कॉल करना है तो इस नंबर पे कर दो, ऊपर वाले पे, व्हाट्सअप करना है तो नीचे वाले पे कर दो।
शाम को पांच बजे, बिल्कुल आप सभी से रिक्वेस्ट रहेगा।
आपका कोई सजेशन हो, कोई भी कॉल हो, मोस्ट रेस्पेक्टेड है भाई आप लोग को लिए, बड़ा मतलब ये सब कुछ आपके लिए ही था, आपके लिए ही है और आपके लिए ही आगे भी रहेगा।
यहां पर एक सवाल आ रहा है करंट अफेयर्स का, बता दो सर। करंट अफेयर्स बेटा देखो, यहां पर last one year, last one year आपको कवर करना है और कहां से करना है, SSC बोल्ट, SSC बोल्ट जो करंट अफेयर्स की आपको पीडीएफ मिलती है या मैगजीन कह लो उसको, है ना, उससे कवर करना है एक साल का, क्योंकि यहां पर बहुत सारे सवाल आपके SSC बोल्ट से बिल्कुल हूबहू सवाल फंस रहे हैं, ठीक है।
करंट अफेयर के पांच से छह क्वेश्चन आपके आ रहे हैं बेटा, पांच से छह क्वेश्चन एज it is आपके फंस रहे हैं, पांच से छह क्वेश्चन तैयार करके जाना, क्योंकि इस बार जो लड़ाई है ना एक एक दो क्वेश्चन की होगी, एक क्वेश्चन पे आप इन होगे, एक क्वेश्चन पे आउट।
<clears throat> बिल्कुल बिल्कुल सर,
जो बाउंड्री वाला केस है ना, आप ये मत सोचना कि चार नंबर का है छह नंबर का है, चार छह नंबर पे तो पूरा ही खेल ही खत्म हो जाएगा।
एक एक दो दो नंबर पे लड़ाई होगी, चार चार छह तो बहुत दूर की बात है।
तो आप लोग यहाँ से कवर कर सकते हैं, है ना। ये आपको कहाँ मिलेगा? ये आपका मिलेगा एप्लीकेशन पे, ये आपका एप्लीकेशन पे मिलेगा, OLIVEBOARD के एप्लीकेशन पे अवेलेबल है।
ठीक है,
या फिर अगर आपके पास एप्लीकेशन नहीं है फोन में तो आप गूगल पे जाइए, OLIVEBOARD के ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके आपको ये अवेलेबल मिल जाएगा, वहां से आप आराम से कवर कर सकते हैं, है ना। चलिए, story based passage is story based.
साथ ही साथ सर एक important एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन और है बच्चों के लिए, जिन बच्चों को SSC जीडी की तैयारी कर रहे हैं बेटा, उनके लिए एक बैच आया है नया।
बिल्कुल सर, बता दिए बच्चों को, बता दीजिए सर।
ये एक तरीके से क्रैश कोर्स है SSC जीडी वालों के लिए। अब इसमें क्या खास है एक बार डिस्कस करेंगे। सबसे पहले SSC जीडी कांस्टेबल के लिए बैच का नाम है आपका योद्धा बैच। कंप्लीट रिवीजन एक तरीके से क्रैश कोर्स एक महीने के अंदर सारे के सारे सब्जेक्ट रिवीजन किए जाएंगे। इसकी जो फीस है तीस परसेंट ऑफ मिल जाएगा। ये लगभग फोर थर्टी नाइन के आसपास आपको पड़ रहा है। कौन सा कोड लगाना है? SSC टीम का कोड लगा देना। और इसमें स्पेस नहीं है, स्पेस नहीं है बेटा, ये पूरा का पूरा एक ही है SSC टीम, जो आपको 439 का है, जिसमें 150 प्लस आपकी लाइव क्लासेस मिलेंगी, साथ ही साथ आपके पीडीएफ वगैरह प्रॉपर तरीके से और आपके मॉक टेस्ट। अगर आप मॉक टेस्ट अलग से खरीदते हो तो यही 1100-1200 के पड़ते हैं, लेकिन इसके साथ ही आपको फ्री है। ये आपका जो बैच रहेगा बाइलिंगुअल रहेगा, इंग्लिश हिंदी दोनों लैंग्वेज में रहेगा। साथ ही साथ इसमें पांच लोग पढ़ाएंगे, मैं मैथ पढ़ाऊंगा, सोनू सर आपको रीजनिंग पढ़ाएंगे, ये शीतल मैडम आपको करंट अफेयर्स पढ़ाएंगे, जीएस जी के दोनों, ये सुब्रत सर और ये दोनों मिलके, और साथ ही साथ अपने सौरभ सर तो आपको पता ही है साइंस पढ़ाते हैं।
करंट अफेयर्स के जी
ठीक है, ये एक इंफॉर्मेशन उन बच्चों के लिए थी जो बच्चे तैयारी करना चाह रहे थे। चलिए इसको हटाते हैं, अब आते हैं अपने मेन पॉइंट पे, हटाते हैं। चलो साथ ही साथ सर आपको कुछ और बताना है जीके जीएस में बच्चों को तो बता दीजिए, फिर इस चीज को फाइनल करते हैं, लास्ट बाइंड अप करते हैं, क्योंकि आप ही लोग बोलते हो कि भैया वीडियो बड़ी लंबी हो जाती है जिससे हमें फिर दिक्कत होती है। तो एक बार सर सीईटी का कोर्स आप लोगों के कमेंट ले लेता हूं एक बार, वरना फिर बाद में आप लोग शिकायत करते हो सर सीईटी का कोर्स नहीं है क्या। मनीषा सोनी, सीईटी का कोर्स एक बार देखना पड़ेगा बेटा, होना चाहिए वैसे सीईटी का सारे ही कोर्स अवेलेबल हैं, बाकी का आप जाके OLIVEBOARD पे एक बार सर्च करोगे तो
हाँ, जितनी भी कोर्सेज हैं ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके चेक कर सकते हो, या फिर मोबाइल में एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए आप।
ए, और बताओ 42 अमेंडमेंट से क्वेश्चन था, बता दिया सर ने, ब्रह्म समाज से था सर ने बता दिया।
हाँ,
पैसेज कैसा आ रहा है, स्टोरी बेस, हाँ स्टोरी बेस्ड पैसेज आ रहा है आपका।
स्टोरी बेस्ड
सर स्टैटिक में कोई टॉपिक बता दो, स्टैटिक में बता दिया है सर। रिवर आ रहा है, डांस आ रहे हैं, टेम्पल आ रहे हैं, और आपकी बुक आ रही है, और क्या था सर स्टैटिक में?
इंपॉर्टेंट जो मूवमेंट्स हुए हैं।
प्यारे बच्चों, आप 1915 से 1947 के जो इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल्स हैं उसको देख लीजिए। मैंने आपको बार बार यही चीज़ बताया और साथ साथ बताया 1857 का रिवॉल्ट भी एक बार देख लीजिए। साथ साथ जितने भी धर्म सुधार आंदोलन हैं उसके प्रवर्तक, उसको करने वाले कौन हैं, उनका प्रतिपादन किसने किया, उसको आप एक बार देख लीजिए। साथ ही साथ प्यारे बच्चों मुगल एरा जरूर देख के जाएं और दिल्ली सल्तनत भी एक बार देख लीजिए। अगर फर्स्ट शिफ्ट में मुगल एरा से पूछ रहा है तो सेकंड शिफ्ट में दिल्ली सल्तनत से पूछ सकता है। और आपको फर्स्ट शिफ्ट में देखने को मिला था इंडस वैली सिविलाइजेशन से भी क्वेश्चन था, तो उसको भी एक बार ऊपर ऊपर से देख लीजिए।
एक हड़प्पा से भी था सर।
हाँ वही इंडस वैली सिविलाइजेशन सर हड़प्पन साइट्स ही है, उसको ये लोग एक बार जल्दी से आप लोग देख लेना, ठीक है। इसके बाद अगर हम बात करते हैं पॉलिटी में, तो पॉलिटी में फंडामेंटल राइट्स को एक बार जरूर देख लेना। साथ साथ जितने भी इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं कि किसकी नियुक्तियां किस आर्टिकल्स के तहत होती हैं, साथ साथ जितने भी आप प्रेसिडेंट के द्वारा कौन कौन सी नियुक्ति की जाती है, इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट को थोड़ा थोड़ा देख लेना, अमेंडमेंट्स देख लेना, बोरोइंग ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन कहाँ कहाँ से लिया गया है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को, उसको एक बार देख लेना। और इसके साथ प्यारे बच्चों ज्योग्राफी के बारे में अगर हम बात करते हैं तो रिवर सिस्टम्स, डैम्स, जितने भी आपकी झीलें हैं, जितने भी आपके नेशनल पार्क्स हैं, जितने भी आपके वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं, इसको देख लेना जो भी करंट में है। जैसे अभी चीता वगैरह आया है तो नामीबिया से इसको किस नेशनल पार्क में रखा गया, कूनो नेशनल पार्क। तो हो सकता है ज्योग्राफी में सीधे पूछ दे कूनो नेशनल पार्क किस स्टेट में स्थित है, ठीक है, जैसे ये मध्य प्रदेश में स्थित है। तो इस टाइप से क्वेश्चन जो करंट से रिलेटेड होते हैं वो क्वेश्चन आपके पूछे जाएंगे। अब हम बात करते हैं करंट अफेयर्स के बारे में। तो करंट अफेयर्स के बारे में सबसे प्यारे बच्चों सबसे ज्यादा अभी जो पूछा जा रहा है, हम लोग देख रहे हैं, एनालिसिस कर रहे हैं, स्पोर्ट्स को ले रहा है, बुक्स एंड ऑथर्स को ले रहा है, जितने भी इवेंट्स चल रहे हैं जैसे जी ट्वेंटी इंटरनेशनल इवेंट्स जितने भी चल रहे हैं वो हो रहा है, ठीक है।
मुझे आपकी डेनिम की जैकेट बहुत मस्त लगती है। किसको दे रहे हो?
आ, सोनू सर की डेनिम की जैकेट है, सोनू सर अरे तुमको दे देंगे यार, तुम आ जाओ, तुम आ जाओ, हाँ
दे दाना दे दाना
एग्जाम एग्जाम पास कर जाओ, कौन है?
आज
अजाम पठान। एग्जाम पास कर जाओ, ले जाओ ये डेनिम जैकेट, ये घड़ी सब ले जाओ।
सब ले जाओ, सब ले जाओ, सब ले जाओ,
सब तुम आप लोगों के लिए ही है, लेकिन खुशी से देंगे तब चल ले
हाँ बिल्कुल, एग्जाम क्लियर करके आओ, दे देंगे हम।
हाँ सब ले,
जाओ।
ना ये छोड़ो, ये तो पुराना हो गया बेटा, पहन लिया, नया दे देंगे बिल्कुल सेम ऐसा ही खरीद के, ठीक है।
सब ले जाओ। <laughs> चलो चलो
चलो
चलो ठीक है।
चलो, तो इसके साथ प्यारे बच्चों हम लोग विजय सर इसको वाइंड अप करेंगे।
अब खत्म करेंगे हम, थर्ड शिफ्ट में लगा हुए हैं ना, तीसरे में
हाँ थर्ड शिफ्ट में हम लोग मिलते हैं, थर्ड शिफ्ट में सवा तीन बजे सब लोग एक बार आए
सवा तीन बजे सर, कितने बजे? सवा तीन बजे, एक घंटे के बाद
बिल्कुल।
हम लोग।
सभी लोगों को फिर से मुलाकात होगी।
चलिए अजाम पठान तेरह का पेपर है, है ना, बहुत बड़ा मौका मिला है, तेरह का पेपर है, है ना, बिल्कुल।
एनालिसिस देख लेना सारे, आपका काम बन जाएगा।
हम्म
तेरह दिन अगर एनालिसिस भी कर लिया ना तो आप ये समझ लो कि सत्तर अस्सी परसेंट तो आप ऐसे ही लगा के चले जाओगे। और
चलिए मेरा सबमिट सबमिट वगैरह, कॉन्फ्रेंस वगैरह
हाँ हाँ बेटा, करंट में इंटरनेशनल न्यूज पढ़ लेना, पढ़ लेना। जैसे जितने भी आपके मेजर समिट्स हैं और जितने भी अभी नई नई नियुक्तियां हुई हैं, जैसे प्रेसिडेंट की, राष्ट्रपति की, कौन से कंट्रीज के कौन लोग बने हुए हैं, इंडियन ओरिजिन से कौन से हैं, ऋषि सुनक जैसे थे वो लोग थे, ठीक है।
सर आपके ढाई सौ लाख में एक ही कमी है,
तो ये सब चीज देख लेना,
बेटा दो सौ दो सौ उनचास लाइक है, है ना, कोई कुछ लोग बढ़ा दो या ढाई सौ को पार करवा दो उसको, टू फिफ्टी से ऊपर ले जाओ उसको जल्दी से,
एक ही कमी है।
जल्दी से ले जाओ सोनू सर का, सोनू सर, हाँ चलो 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 चलो
फास्टली, बस हो गया, ठीक सर,
चलो हो गया।
चलो।
आप समाप्त करेंगे यहीं पे हम।
चले क्वेश्चन तो बता दो भाई लोग, बेटा क्या अब क्या
बता दिया बेटा, एक बार देख लेना, वीडियो देख लेना पूरी आप।
वीडियो देख लेना।
पूरा वीडियो देखो, कैसी बात करते हो यार, बैठ के आज पूरी थकान हो गई, आप लोग ऐसे करोगे तो कैसे काम चलेगा।
चलिए सर,
चले तो प्यारे बच्चों बेटा आज के सेशन को फिर हम लोग यहीं समाप्त करेंगे। मिलते हैं सवा तीन बजे नए सेशन में, जो शिफ्ट थर्ड का जो हम लोग एनालिसिस करेंगे। सभी बच्चों को आना है, सबसे वही मुलाकात होती है।
बिल्कुल।
तो मिलते हैं आपके तीन पंद्रह पे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।
जय हिंद, जय।